हेलो बच्चो तो वापस स्वागत है आपका इस modern इंडिया के कोर्स में modern इंडिया की सिरीज में और आज हम लोग वापस यह continue करने वाले अपना discussion and most importantly आज कहानी की शुरुआत होने वाली अब तक हम लोग माक्रो discussion कर रहे थे अब कहानी शुरू करने जा रहे हैं कि हां भई कि modern इंडिया की actually कहानी है क्या रइट तो एडवेंट ऑफ दे यूरोपियंस इंडिया कि भई यह यूरोपियंस अंग्रेज जो हम कहते हैं कि हमें हमें गुलाम मनाये रहे तो यह आए ही क्यों कहां से आए क्यों आए रीजन क्या था इन सारी बातों का आज जो है इसको समझेंगे बहुत इंट्रेस्टिंग चाप्टर रहे तो दिस चाप्टर थ्री ऑफ इस्पेक्ट्रम बुक तो यह हमारा सोर्स रहेगा बॉडन अंडिया के लिए रैट तो इसे हम उटेनी उ कर रहें या तो यहां वे बात करेंगे सबसे पहले पूरचुगीज इचैनल करेंगे इसके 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 साथ-णि नहीं है तो इनकी कहानी बात में देखेंगे रैट फ्रेंच आएगे तो इसको आप ऐसे पढ़ सकते हमारे जो important है वो है PDF PDF तो इस sequence में PDF के sequence में हमारे लोग आते रहेंगे अब इसमें जीतने वाले हैं अंग्रेज राइट अंग्रेज जीतने वाले हैं तो ये क्यों जीते जास में ये भी बात करेंगे कि ऐसा क्या खास बात है वाई ऐसे क्या सुरुख आपके पर लगे हुए ह हाँ यही लोग जीते इन्हीं की जीत हुई और फाइनली इन्हों नहीं हमारे उपर राज जिखिया राइट यह पूरा discussion हम लोग करने वाले है आई यह बात शुरू करते हैं तो इसके पहले जो है थोड़ा परस्पेक्टिव करें आपको एक सवाल दे रहा हूं कि एक्जा कि जो ब्रिटिश की जो दुश्मनी है फ्राव के साथ राइट हैना वो किस तरीके से जिम्मेदार है इस्ट इंडिया कंपनी के राइस के लिए अब क्या है इस्ट इंडिया कंपनी देखेंगे हम लोग क्या है विशेक्ष्वास्ता अंदा कोर फाकल्टी पीड़ों अबते बारे में हाते पढ़ कहानी स्युरू करते हैं तो परच्यूगीज की कहानी शुरू करते हैं अपयांगों बताओं कि जड़ा हो क्या रहा है पॉर्च्यूगी का तो कहानी कुछ इस तरीके की है कि पहले इस दुनिया में जो राज्य हुआ करता था 700 सेंचुरी तक 700 सेंचुरी तक सम्वेर डॉमिनेट किया करता था रोम अनम्पाय यूरोप डॉमिनेट किया करता था पहले डॉमिनेशन था यूरोप का पर ग्राजुली ये डिक्लाइन करने लगा और 700 से राइज होने लगा अरव तो 700 सम्थेंग ये नो अरव कर राइज होने लगा और ये होता ही गया काफी टाइम तक ऐसा माल लिए कि ये लगभग 1500 तक आप ले लिए 1500-1600 ले लिए कि हाँ ये राइज तो है तो इनिशली दुनिया में दुनिया में जो सबसे स्ट्रॉंग पावर थी वो हुआ करती थी रोम इन फैक अगर हम दुनिया को इस तरह माल ले कि हाँ लेट से ये जो है इंडिया है यहां पे अरभ है एजिप्ट साओधी अरेविया जो है ये वाला एरिया और फिर फिर यहा आप ऐसा मान सकते हैं कि इनिशली ये समय रोमन अंपायर का समय है इन फैक इन फैक ये जो रोमन अंपायर के राइस का समय है इस समय भी हमारे साथ बहुत सारा ट्रेड हुआ करता था लैंड रूट से सी रूट से चाइना के साथ रूट ये ट्रेड और इस समय भी जो चाहे वो सत्वहनाज हो जाएं, चाहे वो नीचे के चेराज, चोलाज, पांडियाज हो जाएं, राइट, है ना, ये सारे ही लोग इस trade से flourish हो रहे थे हमको पैसा मिल रहा था, राइट, तो हम connected थे इस trade से, मज़ा आता था हमको, बहुत बढ़िया था भई, है ना, तो पूरे, in fact, in fact, जो पूरा, you know, जो गुपता एरा का, जो गोल्डे नरा कहते हैं, हम कहते हैं कि भारा सोने की चलिया थी, तो सोने की चलिया होने के पीछे कहीं ना कहीं यह पैसा जो रोम से मिल रहा है हमको, रैट, यह बहुत जिम्मेदार है, तो initially यह रोम वाला trade हमारे लिए बहुत favorable, बहुत बढ़िया हुआ करता था, बट पहले तो रोमन अंपायर ने यह trade कम करने की कोशिश करी, और फिर रोमन अंपायर का खुद भी decline हो गया, और जब रोमन का अंपायर का decline हुआ, तो then, again, somewhere here, Islam का rise होता है, और Islam के rise के साथ साथ अरब का rise होता है, तो अरब अरब अब चमकने लगेगा, और दूसरी तरफ Europe decline हो जाएगा, अब जब अरब चमक रहा है, तो इंडिया के साथ जो भी trade हो रहा है, वो अरब का हो रहा है, राइट चाइना के साथ भी अरब का trade हो रहा है, तो land route, अरब का trade जो है, बाकी जगाओं से भी हो रहा है, तो यानि कि अरब important है यहाँ पर, in fact, अगर Europe को भी कुछ खरीदना है, right, कुछ समान खरीदना है, तो वो अरब के द्वारा ही खरीदेगा, अरब विल बिकम एन इंटर्मीडियरी, बिचाओ लिया, और इसमें profit भी कम आएगा, तो यह जो दौर 700 से 800 900 हजार something चालू हुआ है, यह अरब का दोर है, in fact, अगर मैं आपको मैप दिखाओ, तो इस इस ओटमन अंपायर, right, ओटमन अंपायर, वन अफ बिगेस्ट अंपायर, वन व द बोस्ट इंपायर, ओटमन अंपायर, तो ओटमन अंपायर, आप देखें तो इधर टर्की वगरा में भी रून कर रहा है, right, प्लास प्लास इधर यूरोक साइड भी जो इसका राज स्प्रेड हो चुका है, right, प्लास इधर जो है, इधर आपके जो है, रेट सी साइड और एजिप्टेरिया जो है, पूरा, इजिप्टेरिया भी उसी के कंट्रोल में है, right, not only this, even towards this side, Mediterranean में, तो काफी फैली हुई अंपायर है, काफी बड़ी अंपायर, तो इस समय क्या चल रहा है, हम देख रहे हैं, not only this, यह तो ऑ्टमन के हमने बात कर दी, but otherwise भी Arabs का वर्चस है इस समय में, इस दौरा, right, और हमसे जो trade होगा, इसके आगे जो हमसे trade होगा, वो Arab करेंगे, हमारे trade important भी हम कई चीज़ों में deal करते हैं, हम spices में deal करते हैं, तो at least दो चीज़े हमारी finger tip पे होनी चाहिए, कि अगर हमसे कोई पोचे कि हम किस चीज़ में trade करते हैं, तो बच्पन से ही, Indus Valley Civilization से ही हम textile में expert रहे हैं, तो textile और spices, यह दो चीज़े तो आप मानी सकते हैं कि हमारी USP है, right है न हमारी USP है, plus not only from us, even from the South East Asia, South East Asia, बहुत spices आते हैं, तो वो भी वो भी आप समझेए कि हाँ अच्छे सपोर्टाने सेम ट्रेड में, right South East Asia भी अच्छा खासा जो है, मसाला दे रहा है, तो इनिशली ये case हुआ करता था, Roman Empire के साथ, but Arab के साथ कहानी बदल चुकी है, अब Arab trade कर रहा है, बढ़ियां चल रहा है, and in fact, in fact, जो यूरोप का decline है, तो यूरोप के decline में, यूरोप में अब आ चुका है feudalism, अब में feudalism explain अभी नहीं कर रहा है, हमारे लिए ज़रूरी नहीं है, यहाँ पर समझो कि कहलो कि ऐसा dark age चल रही है, यूरोप में, but again, again, 1300-1400 के बाद हम देखेंगे, कि यूरोप जागेगा, आँखे खुलेंगे उसकी, और यूरोप में होगा रेने साथ, यूरोप फिर से जागेगा, उसमें फिर से जो है agricultural development वगरा होने लगेंगे, आई समस्ते इस बात को, तो कहानी यहां से, यह background है, और कहानी यहां से शुरू हो रही है, जागने से कहानी शुरू हो रही है, जागने से कहानी हम शुरू कर रहे है, तो हम कह रहे हैं कि भाई, यह जो पूरा trade है, यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, कि यह जो लाल आपको सारे trade दि है अगर जा रहा है यह यह जारा रहा है अगर यह के साइड यूरोप यूरोप यह पहुंच आघ में तो यह थ्रू जा रहा ये सिचुएशन, right, not only this, but even land route भी connected है, अरब द्वारा ही, सिल्क रोड से, चाइना से, प्लस हमारा, हमारा जो है, खाइबर पास, बोलन पास, तो हम भी connected है उससे, तो land route भी, अभी खाइबर बोलन की टेंचन मत रो, तो वाया land route भी हम connected है, वाया sea route भी हम connected है, ये sea route जा रहा है, रेड सी से, right, but control किसका है, control है अरब का, तो जो major merchant है, businessman है, वो सारे अरब merchants है, ये dominate करेंगे, अरब merchants सबसे ज़्यादा होंगे, तो global business भे, अगर किसी का हक इस समय है, right, let's say 10th century के आसपास, 11th century के आसपास, का हक है, तो वो है merchants का, right, merchants का, तो अरब merchants का, तो now, now, अब यूरोप में जागा, रेनेसा, तो आँखे खुल गई, एकदम से सोके उठे, खाए, अरे ये क्या हो गया है, हम लोग बिल्कुल दब गए, अरब कहां चला गया, हम कहां रहे गये, राइट है ना, तो ऐसा करके यूरोप को थोड़ा सा एहसास हुआ, जब एहसास हुआ, तो उन लोगों ने भी growth चालू करी, और कोई भी growth शुरू होती, सबसे पहले agriculture से, राइट कि बिना खेपी, बिना खेपी आप नहीं जीत सकते हैं, पहले खाने के लिए पहले पेड भरा होना चाहिए, उसके बाद आप science और navigation तो shipping सब बाते करते रहिएगा, तो agricultural growth चालू हुई, agriculture में बहुत सारी technology लेकर आए, राइट, प्लॉव अगरा इनों ने किया, crop management में साइन से करा आ गए, बढ़ियां बढ़ियां crops हुगाने लगए, उधर productivity बढ़ गई, rotation वगरा करने लगए crop का, तो अब धीरे धीरे क्या आ रहा है, with this growth of agriculture, they are having more prosperity, पैसा आ रहा है भाई, with agriculture, agriculture के साथ साथ, animal husbandry भी होती है, livestock भी रखोगे, जानवर भी रखोगे तो नाव, with this flourishment, meat eating और popular होने लगी, meat eating, right है ना, कि भाई, जब भी अगर आप non-vegetarian family को belong करते हैं, तो you can understand, कि कोई party हो, कोई महमान आया हो, तो सबसे पहले होता है, कि भाई, क्या हो, आज मतन मनेगा, right, तो कुछ वैसे ही कि जैसे यह पैसा बढ़ रहा है, उनकी requirement भी क्या हो गई कि अब खाली रोटी से नहीं होगा, रोटी दाल से बात नहीं होगा, आज थोड़ा meat बनाओ, जब meat बनाते हैं, तो meat फिर होता है, जाओ चिकन मसाला लेकर आओ, तो जो है, खड़ा मसाला लेकर आओ, एट से कहां से लाओगे मसाला, इंडिया से, right, तो अब उन्हे मसाले की जुरत पड़ रही है, अभी ने इंडिया की याद आ रही है, इंडिया की इंडिया एक्दम से जुदाई यासी फीलिंग होने लगी, कहां हो इंडिया, right, कैसे हो, कैसे जो है, मिले आप से वापस, why, why, ऐसा नहीं कि वो इंडिया वो जानते नहीं, उन्हें ऐसा अभी नहीं कि हमारे हमारा रस्ता नहीं पता है, but, but क्या है, प्रोब्लम क्या है, रस्ता ब्लॉग है, right, है न, जो पांच रुपय का मसाले का पकेट है, वो पांच रुपय का बिक रहा है आपे, है न, तो महेंगा है, तो कुछ तो जुगाड करना पड़ेगा, right, और अब जग भी चुले, जग भी चुके है, so now they'll be like, हाँ, they'll start, you know, building up, तो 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 साइन्टिफिक डेवलप्मेंट रहा होगा, तो ship building में क्या है, कि हाँ, बढ़िया बढ़िया जहास बनाना है लोग चुनू करेंगे, तो ship building और navigation में research होगे, right, plus, plus, demand not only for spices, जब पैसा आता है, तो कि भाई, जो है, अब हमको इंडिया करना अच्छा कपडा चाहिए, right, इंडिया में जो कपडा बनाते है, cotton मगरा के जो कपड़े बनाते है, बहतरीन बनाते है, तो उस तरह का हमें कुछ दिलवा दो, वो हमको चाहिए, तो अब demand जो है, demand जो है, यूरोप की जो demand है, it is towards luxury, it is towards prices, क्या जरूरत है, जरूरत है, इंडिया के साथ ट्रेड की, तो एक दम से भूख लगी है, कि हाँ जो है, इंडिया से ट्रेड करने हैं हमको, right, now, now, अब यहाँ पर यूरोप कुछ कंट्री समझो, अगर आप नहीं जानते हैं, तो तो यूरोप, तो नाव यूरोप मे important, जो, जो है, players है, तो एक तो हमारे पूरी कहानी में important है Portuguese, हमने PDF की बात करी, तो इस हूस लिए छोटा सा राज ये इंदम किनारे में अष्टा हुआ, राइड है ना Portuguese, राइड है न तो यह हो गया, दूसरा इसी के साथ है Spain, तो यह जबay का नाम आए तो मतलब Spain, मेभी आ यह जानते हो बर सुन लेक भरी राइट फ्रांस यह है हमारा एक और इंप्रॉटन प्लियर फ्रांस this is France then then Dutch is technically from नीधर लेंड यह लिखा हुआ है नीधर लेंड रैट डेन्स आर डेन्मार्क डेन्स राइट ओ प्लस ब्रिटेन आप जानते हैं यह जो एरिया है ब्रिटेन कि इधर अभी Ottoman Empire है समय कि नहीं है बट मीनवाइल ये वापस जगने लगे हैं ये वापस ग्रो करने लगे तो अब अरब के दिख रहा है जनुवा दिख रहा है राइट तो इटली यहीं Ottoman Empire के बगल बैठी हुई है राइट इटली भी इंट्रस्टेड है कि कुछ रस्ता निकलाए कोई और रस्ता डूड़ के लाओ तो वेनिस और जनुवा ये भी जो है सपोर्ड करने को रेडी है कि भाई ठीक है कु जो शिपिंग नॉलेज चाहिए जो ग्यान चाहिए देंगे बट जुगाड करो राइट अब ऐसे में ऐसे में सबकी आखे गड़ी हुई है पॉर्चुगल और स्पेन के ओपर कि भाई तुम लोग किनारे बैठे हो तुम लोग जाओ सबसे आगे तुम ही लोग बैठे हो लुग ब सकाल को तुम है में पॉर्चुगल में लेर इस हैंड़ी प्रिंडा को जलेगे ट chickens चलेगा रईट बंध को ऑचादि So he has that dream and that is the reason कि he will invest into this पैसे थोड़े इन्वेस्स करेंगे लोगों को कहेंगे हाँ पता करो मैब बनाओ, शिब बनाओ, अच्छा था शिब बनाओ, राइट कुछ तो फिगर आउट करो Now, now So, so, Pope है उस समय, Pope Nicholas V हैना वो कहेंगे कि यह लोग बुल Bull is कि you are very bullish, aggressive, very good जो है इसको पता करो, रस्ता पता करो, उनको और motivate कर रहे दो Prince Henry की death हो जाएगी before they will find out the route But, but still, but still जो है यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यह खोजबीन चालू हो गए अब इस खोजबीन में दो बड़ी event है तो माल लेते हैं कि let's say यह है यह area है आपका Portugal और यह Spain और यह आपका पीछे का Europe Now, in 1492 1492 अब देखो यह idea है कि दुनिया गोल है तो अगर इस side भी चले जाएंगे तो घूम के कहीं इंडिया पहुंच जाएंगे क्या करने वाले by the way समझ लो करने यह वाले हैं कि यह जो अरब है अरब इस रस्ते से तो आप नहीं जा सकते तो कोई घूम के रस्ता बताओ कोई दूसरा रस्ता बताओ इंडिया पहुंचने का कहा पहुंचना है इंडिया पहुंचना है तो देखो एक दिमाज में बात यह आई कि हाँ अगर हम ऐसे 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 करते हो चले जाएं तो हम इधर कहीं से घूम के इंडिया पहुंच जाएंगे क्योंकि दुनिया गोल है तो ऐसा सोच कर ऐसा अपने मन में विचार करकर निकले निकले कोलंबस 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 राइट और यहां पर यह पहां पर पहूंच गए अमेरिका इंको लगा इंडियाच भयह बहुष हो चले रैच कि हमने इंडिया डहन दूल दिया इधर इधर आफ्रीका अगर है तो देन 1497 1497 1497 1487 1487 में एक और रूट एक और जहाद देके कोई निखरा यहां तक पहुंचा अब वापस आ गया इस रूट इस बाइब बार्थेजरोय वियो भाड़हर वियो डियाज़ तो इन्हों ने ये केप उफ गुड होड भू हो और इसके आगे नहीं गए आधार रसके पता है इंडिया के पार में पता था दोस्त बहुत पुरा में ट्रेडर है लेकिन क्या नहीं पता है यह और पॉर्ट रोप नहीं पता है तब पॉर्टुगेज और स्पेन में डिसाइड हुआ कि ऐसा है दुनिया को बाट लेते हैं राइट है ना ऐसा एक इमाजनरी लाइन खीच लेते हैं अट्रैंटिक में जिसके इस तरफ सारी ढूंडाई करेगा स्पेन राइट और जो भी उसे कुछ मिलेगा वहां जाके कि दो पार्ट में एक तरफ आप डूनरे इस तरह से बाठ दिया कि इधर इस लाइन के इधर पुछ मिला तो तुमारा इधर कुछ मिला तो हमारा, ऐसे करके इनोंने ठोड़ा right, and then and then, यहाँ से जर्नी शुरू होती है यहाँ से जर्नी शुरू होती है हमारे वासको डगामा के तो वासको डगामा तो वासको डगामा निकले यहाँ से पॉर्चुगर से ढूंटे हुए कि हाँ इस सेट जाना है तो ऐसे धूंते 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 निकले वह रही धूंते हुए पहुचे वापस यहां तक तो रस्ता पहले भी पता था अब आगे का पता नहीं है तो यहीं अफ्रीगा के किनारे किनारे रहेंगे ज्यादा बाहर नहीं जा माजिद किना मुलाकाद हुएंग लगें माजिद साहब आप इंडिया से एक हां भी इंडिया से आ गुझरात से क है यार जहे हम जारे इंडिया जारे रस्ता नहीं पता पहुंचा दो के तो माजिद समिंक दो कुल पाँचा देगे, ऐसी क्या बात है, आएए चलिये, तो now, now with Abdul Majid, with the help of Abdul Majid, they will leave for India and they will reach Calicut, so this is how, this is how they are reaching Calicut, right, पहुच जाएंगे, कैली कट पहुच जाएंगे, Malabar में, and this is a very very important event, very important event, तो year पहली बात तो 1498, दुनिया बदलने वाला, हमारी तो दुनिया बदल जाएगी, right, 1498, सबसे पहले तो यह year ध्यान रखेंगे, right, 1498, किसकी एंट्री हुए है, Calicut पे एंट्री हुए है, वास्को डगामा की, right, तो इस तरीके से वास्को डगामा इंडिया तक पहुँच गए, और यहाँ से शुरू होता है नया अध्याय, तो में 1498, now, में 1498 में जब वास्को डगामा पहुचे हैं, तो हमारे यहाँ पे उस समय, जो रूल है, इस समय, इस समय हमारे यहाँ रूल है, साउथ इंडिया में विजय नगर का, विजय नगर, तो विज क्योंकि अफ्कोर्स विजय नगर को मानते हैं, फिर भी एक छोटा सा एक लोकल अंपायर है, विच इस जैमुरे, आक्षिली नाम है समुधीरी, समुधीरी का राज्य हुआ करता था, समुधीरी, अब ऐसे इसे इन्वारेंट पहुचें, थोड़ अगर इंडियन सिनारियो नहीं, यह वो समय है, जब आप मेडियवल पढ़ेंगे तो इसे कनेक्ट करिएगा, कि यह वो समय है, जब नीचे साउथ इंडिया में एक विजय नगर अंपायर है, प्लस प्लस इस तरीके से अंपायर यहां पे चोटे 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 राज्य क्रियेट हो रहे हैं, एक बी राजपूत अलग हो रखा है, राजपूत अलग हो रखा है, और बड़ा राजी जो होना चाहिए था, जो डेली सल्तनत होनी चाहिए, राट डेली सल्तनत, अब क्या डेली सल्तनत कमजोर हो चुकी है, डेली सल्तनत भी कमजोर हो चुकी है, तो डेली सल्तनत में भी आग अब एक समय में डली सल्तनत बड़ी एंपायर हुआ करती थी खिली और थे उसमें लेकिन अब क्या क्या जो है क्या क्या डली सल्तनत ज्ट्रॉंग है ने एंट्री कर रहे हैं टेक्नी कली तो कोई बहुत स्ट्रॉंग पॉलिटिकल पावर है भी नहीं लेट आप कहेंगे सर व बदले में पैसा देगा उसके बारे में तो हमारी अच्छा ही है तो वाइनौट, तो वी शुड़ वॉंट, विशूड आपे अरभ, हाली अरभ हैं अब तक खाली अरभ सेंट, अब एक नअ रस्ते से हневत तो अच्छा हूं है न अरभ की मुनपली नहीं रहेगी है हना वहूंना अरभ हमको कम पैसा देगा, अब नहों में मुलाकात होगी अफकोर्स जैसे आप समझ गए कि समूदरी विल बी लाइक वेरी हैपी कि हाँ ठीक है जो है हमारे पास एक नया गरहा काया है कोई बात नहीं अच्छी बात है बुलाओ भाई इनको स्वागत करो तो उनका स्वागत किया जाए हाला कि यहाँ पे वासको डगा अब एक और बात कहेंगे वासको डगामा कहेंगे कि समूदरी सहाव ऐसा हो सकता है क्या कि यहाँ पे जो है सिर्फ और सिर्फ पॉन्चोगीज ट्रेड करें अरब ट्रेड ना करें रहे तो समूदरी मुस्कुराए पहले पहले दिन आए हो कहरो कि मुनापली करनी है तो यह यहाँ पर वासको डगामा के बाद भी ऑप्शन नहीं हो साट की है हाँ ठीक है चलो खरीकते जाते अभी वापस गये अपना समान आवाल लेके पेपर पर खरीदा इन्होंने वापस पहुचे पॉर्चुगीज पॉर्चुगल अब पॉर्चुगल पहुचे तो यही समान उसמא है जो है खुब महंगा खरीद आ गया खान रेटीज इस पॉपलर कि हाँ हरूने रस्ता भी बड़ी वाकर मकिए इना तु प्यपर जो हम सबसे बड़ा है सबसे बड़ी चीज कैश है वो है पेपर काली मिर्च और इसको लेके हम लोग यूरोप काफा खासा जो है इमोशनल है इसमें बढ़ा उनको पसंड आता है खाने मिला और खाते हैं रेट तो काली मिर्च जो है रेट को सारा काली मिर्च यहाँ से खरेकर लेकर कर, बेचा वहां पे वहां भी खुब महेंगे दाम। दस कालीगट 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 and this is samudiri right samudiri थोड़े कपड़े अपड़े जो है उपर कम पहनते हैं लोग पर गहने बहुत पहनते हैं right samudiri तो इनके बारे में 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 बढ़ाता हूंगे हाँ समुद्री और जो है जब अब दुर्रजाक आते तो क्या देखते क्या होता है but that is secondary topic not right now so now now again so this is the this is the city of Calicut कुछ जहाज आ चुके है right now they will start their business support Calicut now entry pot a big word use क्या जाता है entry pot तो Calicut क्या है entry pot है मतलब मतलब आते जाते सारे ship यहीं रुकेंगे यहीं समान खड़ी देंगे right transition में भी help कर रहा है अंदर का समान जो है hinterland का वो भी यहीं पर बीचा जा रहा है तो डाट वे डाट वे बिजनेस जो है Calicut का अच्छा बिजनेस है भाई बढ़ियां बिजनेस है तो सही जगा पहुंचे भाई Calicut पहुंच चुके हैं अब जब पॉर्चुगल पॉर्चुगीस में बात उठी कि इतना फायदा हो रहा है नया रस्ता मिल गया है अब तो हम काले लिए ुषामाइं थो को पैसा कमाएंगे तो दिशनमेंगे दियारे वेंच्रे आर इंट्रेस्टेट ऐसे लोग यह इंट्रेस्टिट हैं कि भई हम भी ब्यूर्च करेंगे अब ऐसे ही हैं हमारे कबराल जी पेडरो अलवरेस कबराल पेडरो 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 ने का तुरंद निकलो तुरंद जहाज बांदो रस्ता मिल गया चलो भागो राइट है ना भाग के पहुंचे कैली कट तो पंदरा सो में तुरंद थी है ना विदिन टू यर्स अगर आप देखिए तो व कैली कट में जहाद से अपना ही समान उतार रहे थे राइट अब इस पे कुछ लोकल्स थे वहां के लोकल्स ने फाइदा उठा लिया अटाक कर दिया राइट लोकल्स ने अटाक कर दिया अब पेडरो अलबरास कब्रेया पहली बार आये हैं बिजनस करने तो स्वाधत इनक किया इनको सूझा राइट इन्होंने यहां जो अरब जहाज खड़े थे राइट उनकी ऊपर बिबम किरा दिया इंको भी जला दिया इनको इनका समान भी छीं दिया राइट अन्ना इसका लॉजिक नहीं है कि भई कॉमपेटीशन है यह मौका मिला है तो गुस्से में यह भी दिखा दो कि हाँ चलो हमने उसको बर्बाद कर दिया तो शुरू से पहले दिन कहते हैं आप मूत के पाव पालने में दिख जाते हैं तो पहले दिन से यह हरकते चालू हो गई अभी नए नए आए हैं तीसरा साल है टेक्निकली और यह सब इन्होंने चालू कर दिया है तो कैलीकट, कोचीन और कैननोर तो यह तीन प्लेसे इनिशली राइट अभी वासको डगामा भी आ जाएंगे तो यह तीन प्लेसे इनिशली जो है समझे है कि हाँ इंपोर्टेंट हो रहा है राइट यहां से ट्रेड चालू हो रहा है तो नाव यू कन से कि इन इंडिया में मलाबार एरिया में सबसे पहले उनको थोड़ा सा पैर रखने को मिल रहा है तब तक वो भी वापस आ जाएंगे वासको डगामा तो वासको डगामा पंदरा सो एक में फिर आ गए रैट जैमोरं से कहते हैं कि अरब मर्चंट को एक्स्क्लूड कर दो है ना अरब मर्चं हो जाती तो यह क्रेश चालू है राइट यह तीनों फ्रेसे इंके इंपोर्टेंट ट्रेइडिंग सेंटर स्टार्ट में शुरू हो जाएंगे ना दिस इस वाट की हाँ वासको डगामा एंड पेडरो अलवेरस का वाल तो टेक्निकल यह सब बिजनेस हो रहा है बिजनेस क करना चाहिए कि यहां पर हमारा वर्चस है रड़ तब सरकार इंटर्वीन करेगी अब बारी पॉर्चुगी सरकार की अब तक वासको डगामा और जो है कबराल आ रहे थे लेकिन अब सरकार को क्या लगा कि अब हमें अपना ओफिशली गवर्नर भेचना चाहिए गवर्नर जो कि सरकार की रणनीती को इस एरिया में एग्जेक्यूट करें ना ना पहला गवर्नर तो लिटस्ट पुट दिस ओना टाइम लाइन बनाते हैं अगें अगें पीज मेंग इस टाम टाइम लाइन राइट काफी आसान हो जाएगा आपके लिए तो हमने बात करी कि कहानी श एन बसाली जाहरों है कि हम हृए मलाबार में एतना कहानी और नहीं इस बthoseल मिले ने पहले पॉइंट अब यहां थे दूसरा important सरकार के एंड्री तो नाव नाव तो पहली बार एक गवर्नर को भेजा गया 1505 में तो नाइट 1505 में टेक्निकल इसका जो टेनियोर है वो तीन साल का फंदनासो आठ तक किसको भीजा गया है फ्रांसिसको दी अलमियदा फ्रांसिसको दी अलमियदा को भेजा गया है कि जाओ यह जो हमें रूट मिल गया है जो इंडियन ट्रेड है यूशुड टेक केर नाव राइट यूशुड रेगुलेट दा पॉलिसीज यूशुड क्रियेट की हाँ भई हम सिक्योर रहें कोई हमारा नुकसान ना हो तो इसक यह अपना एक गवर्नर भेजा है और गवर्नर का टेनियोर होता है तीन साल का राइट आगे फ्रांसिसको दी अलमियदा को कुछ जो है कुछ जो है हिदायते भी दी गए इनको बोला गया है कि भाई उम्हें एंशोर करना है पहली बात तो अपना बिजनस अपनी पोजिश और मलक्का अगर आप यह सीज कर दें तो बात बन सकती है क्या कह दिया भाई यह अजीव सी बात कह दिया इन्होंने कहा कि भाई अगर गल्फ ओफ एडन अगर यह अपने कंट्रोल में आ जाए यह रस्ता हम ब्लॉक कर दें रैट हर्मूस अगर यह रस्ता ब्लॉक कर दें प्लस मलक्का यानि इधर साउट आफरीका स्ञंगापूर साइट इधर जाने वालना रस्ता भेण वह ब्लॉक कर लेंगे लिए वह यह बहुत ब्लॉक हो जाया यह भी अपने कंट्रोल में हेर पने अपने कंट्रोल में और इक स्टोर Fabry अ-स्यू इतीन कर दो और प systैं कहा पॉर्चुगीज लेक क्रिट हो जाए अपना तालाब बना रहे हमारी इंडियन ऊशेन को कि इंडियन जो है वो टेक्निकली पॉर्चुगीज लेक की तरह हो जाए अब आपके दिमाग में आएगा सरी इतनी हिमाकत कैसे कर सकते है रेट कर सकते है reason यह है कि इनका जो जहाज है इनका जहाज इनका जहाज multi-deck जहाज है उसमें तोपे लगे हुए है यह जहाज जो है यह ऐसा छोटा मोटा पानी पार करने के लिए नहीं बनाए गया है यहाँ मॉन्सून की हवा लगी और हम यूनों ऐसे बहते हुए इंडिया पहुँची गया यह वो जहाज नहीं है यह वो जहाज है जो इधर पूरा यूरोप क्रॉस करके अफ्रीका क्रॉस करके नीके के घूम के और सारे तुफानों के थपेडे लेते हुआ कैलिकट पहुंसता है तो यह काफी स्ट्रॉंग शिप है मल्टी डेक्ड शिप है रिसोर्स इसके पास जादा है और कैनन भी है तोपे में है यह इस तोप का जवाब या फिर इस जहास का जवाब क्या अरब दे सकते हैं अरब। और यह पूरा क्या बनाना चाहते हैं यह पॉर्टियोट का तलाब बनाना चाहते हैं प्लस और भी हिधायते दिए गई बोला कि देखो कुछ किला बनाओ, किला, क्यासा किला बनाओ, कि जाओ और एक गोवा में किला बना दो, अंजदीवा फोर्ट, तो गोवा में किला बना दो, एक कोचिन और कैननोर बना दो, और एक किलवा तंजानिया बना दो, देखो, यानि कि घेरा बंदी और स्ट्रॉम, क तो यह टेक्निका भी पूरा रिट करना चाहरे हैं, तो पहला ही गवर्नर भेज रहे हैं और इरादे देख आप ऐसे हैं, तो अंचादीवा में बना भी देए जा के वो, एक अपना फोर्ट बना देए जा देए जा देए में, को बुरा लग रहा है और किसको किसको बुरा लग रहा है यहां फिर बुरा लग रहा है गुजरात बैठे हैं महमूद बेगाड़ा राइट यह कह रहेंगे हाँ जो है हमारा बढ़ियां ट्रेड होता था अरब मर्चेंट समसे ट्रेड क्या करते थे यह लोग क्या ही की हाँ गुछ नरे को डिमिन जामोरीन गार कि कुछ भी हो रहा है, We Need to Stop यह तो कुछ भी चल रहा है। स्वारा लग रहा है एज्ट के सुल्तान को अचिए सुल्तान को क्या होगा हमारे business का राइट कि अगर हम इस तरीके से block हो गया है तो क्या हो गा 일반 बिकोज अब प्लास यूरोप से और सपोर्ट मिल जाएगा थोड़ा बहुत तो नाव यह सारे लोग कंबाइन होकर एक लड़ाई होगी चॉल पे इस इस रफली 150708 बैटल अफ चॉल अगें फिर से याद दिला दू कि पॉर्ट्यूगीज का गवर्नर कौन है पॉर्ट्यूगीज का गवर्नर है इस समय फ्रांसिस्को दी अलमेदा FDA तो FDA तो Almeida Almeida इस समय गवर्नर हैं और ये युद्ध हो गया है और इस युद्ध में Almeida will lose पहली दड़ाई lose राइट तो टेक्निकली इनका tenure भी over हो गया है टेक्निकली FDA शुट से कि मेरा तो tenure over हो गया मैं घर जा रहा हूँ तो टेक्निकली 1508 इनके घर जाने का वक्त हो रहा है अब जो भी युद्ध हुआ इनको चले जाना चाहिए और इनका reliever आ भी गया है इनके reliever है इनके reliever जो FDA के हैं उनका नाम है उनका नाम है Alfonso इनका नाम अच्छा नाम Alfonso Alfonso आ चुके है FDA को कह रहे हैं कि हाँ तर relief कर देता हूं इन्होंने Alfonso को उठागे जेल में डा दिया इनका तुम वेट करो अभी मेरा वक्त नहीं हुआ है मैं रुखूँगा क्यों क्यों रुखूँगा हुआ ये कि चॉल में चॉल के इस युद्ध में FDA का बेटा लॉरेंग को मारा गया लॉरेंग को दी अलमेदा एंड एवड़े डिसाइडेट की ना यहां पर मैं वापस नहीं जाऊंगा मैं भी युद्ध करूँगा मुझे इसका बद्धा लेना है एंड एन फिफ्टीन जीरो नाइन इस बैटल ओफ द्यू बैटल ओफ द्यू और इस बार इस बार FDA विल विन यह एक बड़ी जीत हासिर जरीनों ने राइट बैटल ओफ द्यू अगली दड़ाई में यह सारे कॉमबिनेशन को कि हाँ फिर से भाई तीनों लोग फिर से जुड़कर आएंगे और इस बार बैटल ओफ द्यू में FDA जीत जाएंगे तो अपने बेटी की जो है मौत का बद्रा लेंगे उसके बाद अलफॉन्जो को रिलीस करेंगे कि हाँ भाई ठीक है आप टेक ओवर कर लीजे राइट तो टेक्निकली टेक्निकली फिफ्टीन जीरो एट वस द इयर जब रिलीव हो जाना जहे था बट दिस विल कंटीनू तिल जीरो नाइट अन इंपोर्टेंट पॉइंट इस बाटल ओव द्यू ना इसमें एक लास पॉइंट और एड़ कर रहा हूं कि यहां जो बैटल ओव द्यू है यहां पे महमूद बिगाडा को एक फाक्टरी देनी पड़ेगी यहां से भी ट्रेडिंग करो भई नहीं मना करेंगा तो द्यू पे एक फैक्टरी मिन को मिल जाएगी यहां पर अभी शुरुआत हुई है कहानी की शुरुआत हुई है जो है यहां अभी पहले 10 साल है दस साल में ही इतना इतना एक्शन चालू हो गया इतना अपर आलफॉन्जो विल टेक और आलफॉन्जो तो फ्रांसिसको दियाल्मेदा तो अलमेदा विल गो बैक अंड यहें नाव कमस अलफॉन्जो आलफॉन्जो धी अलबिकॉर के राइट तो 1509 तो 15 15 तो यह 6 साल का दो टैनिए रो जाएंगे तो 6 साल का रूल है यहा for actually really establishing the empire यह जो छे साल है पंद्रा सो नौ से पंद्रा सो पंद्रा राइट टेक्निकल यह जो छे साल यह छे साल रियल establishment है तिल 1515 इट इस अलफॉन्जो अलफॉन्जो दी अलबे कुवर के तो पहले FDA है फिर ADA है राइट बट अलबे कुवर के सबसे बड़ी उप्लब्दी सबसे बड़ी उप्लब्दी इनकी यह है कि यह यह पंद्रा सो 10 में भन्द्रा सो 10 में कि शीट जाएंगे गोवा कहां से बीजापूर से तो बीजापूर के राज्य को हईरा करầगवा जीतना यह बहुत बड़ी लेकिन अब अब गोवा भी मिल गया तो 1510 में गोवा हाथ से लग गया तो बीजापुर को हरा के इन्होंने गोवा ले लिया सबसे बड़ी उपलब्धी यहां से कहानी और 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 आगे बढ़े रही और बढ़ रही आगे प्लस जो जो पिछले वाले को बोला था एडन और मूज और मलक्का को सीज करो यह सीज भी कर देंगे राइट प्लस ही विल अलसो स्टार्ट वन सिस्टम कॉट काल टास सिस्टम क्या मतलब हुआ तो टेक्निकली ऐसा दिखलो कि हाँ भई पॉर्चुगीज लेग जो बनाने का वादा था वो अब पूरा होगा राइट प्लस प्लस एक कॉंसेट समझो विच इस ब्लू वाटर पॉलिसी ब्लू वाटर पॉलिसी ब्लू वाटर पॉलिसी और काल टास सिस्टम को दो लुए भॉलिसी होनाओ फॉत से त्टमित से फ्लू वाटर पॉलिसी ब्लू वाटर पॉलिसी ब्लू वाटर पॉलिसी के मतलबं ये है कि भाइव देखिये हम लोग आ रहे हैं पूर्ट गाल से से रैइट पूर्टगा अगर आप हमसे यह कहिए कि आप जो है यह नो गोवा मिल गया है हमको यहां से हम ट्रेडिंग कर रहे है ठीक है अच्छी बात है राइट है ना बढ़ियां कि गोवा और मलाबार दो जगा से ट्रेडिंग हो रही है बिजनस चल रहा है अच्छी बात है बट अग हम लोग यह सोचे सपने में राइट क्या हम यह सोचें कि किसी तरह हम लोग इन्डिया पर अटाक करें और सबको सारे राज्यों को हरा दें और यहां पर पॉर्चुगल सरकार बना दें राइट पॉर्चुगल गवर्मेंट बिठा दें यहां पर कैसा हो सकता है सपने में ह हो सकता है रियल में तो नहीं हो सकता है तो दिस इंपॉसिबल या फिर या फिर जमीन में हम किसी भी तरह strong हो जाए क्या यह हो सकता है? नहीं क्यों? क्योंकि यहां पर राज ये exist करते हैं, राजा लोग exist करते हैं, उनकी सेना है, उनकी power है, उनके खिलाफ राज के अंदर जाय जा सकता है, मुर्श के लवेटी या गोवा जीत यह लग बात है, बाट over ambitious भी नहीं हो जाना चाहिए, थोड़ा practical भी रहना चाहिए, तो ये तो हर कब नहीं कर सकते हैं इसका मतलब अगर हमारा वर्चस हो सकता है, तो सिर्फ और सिर्फ पानी में हो सकता है और पानी में हमको कोई challenge नहीं कर सकता तो let us strong, let us create a system, ऐसा system बनाओ, कि हम पानी में strong रहेंगे हम जमीन पे भले strong ना रहें, जमीन में कितने भी fort बना लिए हमारी strength नहीं होगी बट पानी में अगर हमारे पास, हमारे पास अगर strategy है, अगर हमारे पास पूरी navy है right, तो क्या हम इसे टालाब की तरह treat कर पाएंगे, yes this is something we want, this is what, this is blue water policy, ये thought process, जब हम बात कर रहे थे कि हाँ, इधर block कर दिया red sea को, इधर जो है, फोर्ड बना दिया, आफ्रिका में right, आफ्रिका में फोर्ड बना दिया, इधर के लिए बादी कर दी, मलक का ब्रॉक ब्लॉक कर दिया, और इस तरीके से पूरा एरिया अपने control में रखो, पानी अपने control में रखो, that is blue water policy, जबीन भले अपने control में ना है, बट पानी अपने control में रखो, अब इसी से connected है कार्टा सिस्टम, कार्टाज, right, कार्टा सिस्टम is nothing, let me write properly, कार्टाज, कार्टा सिस्टम, तो now कार्टा सिस्टम is nothing, but, बट कि भाई, अगर, अगर, let's say, किसी जहाज को, for example, अरब जहाज को, जाना है कहीं, तो उसे पकड़ लो, गोवा लेओ, तो उसको जाने के लिए लगेगी permit, permission, वो permit लेगा, tax पे करेगा, कुछ पैसा पे करेगा, और उसके बाद ही, बाद ही, वो कहीं पे business कर सकता है, तो पहले ये अरब, जो है, intermediary की तरब behave कर रहे थे, now, Arab has to pay for this intermediary, right, कि हाँ, बीच में उनको, Portuguese को, पैसा देना पड़ेगा, तब कहीं जाके, वो कोई trade कर पाएंगे, otherwise, वो कोई trade नहीं कर सकते, तो अब उल्टा हो चुका है, right, और यहाँ माल जो, आप कहीं सा, नहीं देंगे हम चले जाएंगे, हमारा business, उनके पास तोपे हैं, वो ऐसे जहाद उड़ा देंगे, right, ऐसे जहाद दुबा देंगे, तो यह business हो ही नहीं सकता, तो technically जैसा कि मैं कह रहा हूँ, कि हाँ यह तालाब बन गया, तो हाँ यह Portuguese तालाब बन चुका है, right, now, now, so now, अब यहाँ पर को intention जो है, अलबे कवरके का, अलबे कवरके का intention है कि इंडिया और basically Goa should be treated as part of Portugal, right, कि अपना ही देश है, यहीं पे रहो न, right, है न, तो यहाँ पर इनका thought process भी आई है, कि यहीं पर अपने shipbuilding center बना डालो, इंडिया में, plus Goa अपने पास हो ही गया है, तो he will start administering Goa, he will say कि हाँ सबसे पहले हैं सती ब्लॉक कराएगा, कि यह सती होती क्या करते हो भाई तुम लो, बंद करो सती, तो सती बैन होगा, तो यहाँ का तो उसका पूरा administration समाल लिया है, सती ब्लॉक किया, plus अपने लोगों को बोला, Portuguese को बोला, कि पूर्टगाल से इंडिया आके बसने लगो, Goa आओ, यहीं शादिया करो, यहीं जमीन खरीदो, जमीदार बन जाओ, तो यहीं पर शादिया, यहीं पर जमीदारी, यहीं पर फैमिली, यहीं पर पाल्टी, सब यहीं करो, अब यह मत सोचो कि तुम यहाँ पर किसी काम से आयो, यह सोचो कि यहीं हमारा देश है, यहीं पर ह रहेंगे यहीं बस जाएँगे और पूरा डेवल्टमेंट करने लगया इरीएशन वर्क हो सब्सक्राइब करने लगये काम करने लगये यह लैंडलॉड वन गए न्यूंट कभू जाएँगे आप किसी जह हमें नई crop एक रहेंगे जैसे के वहीयात लेकर राइंगे टॉबैक हो तंबाकू लेकर आ जाएंगगे राइट माइक को सकी लेकर आएगे इस तरह के नए नए काम वाले जो है कि इनको शुरू से ही थोड़ी problem रही है no reason reason क्योंकि वह पहले ही दिन से क्या कहरा ते अराब मर्चेंट और जो अराब से मर्चेंट है तो टेखनी कली मुश्लेम मर्चेंट जो हैं उनसे बिजनस मत करने दो सब्सक्षान तो हम को कहां जहां भी उनका वर्चस होगा, वो मुस्लिम्स को पर्सीक्यूट किया करेंगे, मारा करेंगे. Right, now, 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 after this, let me take the timeline forward. Now, next relevant governor, बीच में एक बारी गामा वापस आएंगे. वासका comes back in 1524. वासको. बट यहीं पे इनकी death हो जाए कि कुछ relevance नहीं है इसका. Next relevant governor is नी नहीं हो दा कुणहा. Right, नी नहीं हो दी कुणहा. So, he is entering in 1529. दावते ताम लाइं पे? So, 1529. पे कुछ 1537 तक नी नहीं हो दी कुणहा इस दे है. नीन हो दी कुणहा. अब यह भी थोड़ा इंटरस्टिं स्टोरी है इनकी. नीन हो दी कुणहा. Right, नीन हो दी कुणहा. So, now, नीन हो दी कुणहा. तो सबसे पहले इन्हों ने कहा कि जो है कोचिन अब तक हेड़कॉर्टर था. Right, और गोवा लेकिन अच्छा कहा सा फ्लरिश हो गया. So, now let us shift the headquarter. अब तक हेड़कॉर्टर ने shift हुआ था. तो अब इन्हों ने कहा कि भाई, आब headquarter shift किया जाए. Right, और headquarter मना जाए गोवा. So, गोवा बिकिम new headquarter. किस ने किया? कुणहा ने किया. नीनोदी कुणहा ने किया. Right, now, now, plus, plus, what he will say, he will have a discussion with बहादुर्शा. अब थोड़ा सा वापस time line पे जरा मैं आऊ. और आपको मैं एक और चीज थोड़ा सा बता रहा हूँ side में. तो अगर आपने video पढ़ी है, तो बहुत अची बात है. बट नहीं पढ़ी है, तो quick, quick view. तो 1526 में 1526, entry हुई बाबर की. राइट, initial छोटा सा राज्य 1530 तक का राज्य किसका है? बाबर का है. राइट, ना 1530 से 1540, दस साल. कौन राज्य करेगा? इसका बेटा हुमाईयू. राइट, हुमाईयू. तो अभी जो हम बात कर रहें निनोधी कुन्हा की, वो अच्छली हुमाईयू के राज्य में. रहे कि हुमाईयू आच चुका है. Now, now, let's understand. तो हुमाईयू के राज्य में, तो अभी हुमाईयू के राज्य यहां कहीं छोटा सा राज्य है? ऐसा कुछ हुमाईयू के राज्य में आप मेड़ावाज में पढ़ेंगे, कि हुमाईयू, तो जब हुमाईयू है यहां पे. Then, then, गुजरात के राज्या हैं बहादुर्शाह. बहादुर्शाह. Right, और इधर बंगाल साइड, बंगाल बिहार, especially बिहार, हैं शेर्शाह सूरी. शेर, शा, सूरी. और हुमाईयू की इन दोनों से नहीं बन रही है. हुमाईयू की टेक्निकली इनसे भी लड़ाई है. इनसे भी लड़ाई है. Right, दोनों से लड़ाई है. यह बड़ी इंटरस्टिंग कहानी है हुमाईयू, तो बहादुर्शाह को आक्चुली सपोर्ट मिल रहा है पॉट्चुगीश का. Right, and that is the reason बहादुर्शाह थोड़ा हुमाईयू पे भारी भी पड़ रहे हैं. Right, तो यह बैक्ग्राउंड में स्टोरी चल रही है नीनो दी कुनहा में. तब नीनों दी कुनहा काएंगे कि भाई इतनी मदद हम तुम्हारी कर रहे हैं, हमें क्या मिलेगा? हमको बसीन दे दो, बसीन. Right, बसाई. तो मुंबई के पास जो है, बसीन इनको मिल जाएगा. तो 1534 में बसीन मा जाएंगे. Right, फिर कहेंगे, अरे, खाली बसीन नहीं, दियू दो, दियू, तो दियू भी, दियू भी बादत कर देंगे, टेक्निकली सरेंडर कर देंगे, रैटी चलो दियू भी दे जाओ, तो बह बहादुर शाह क्या कोशिश करेगा, बहादुर शाह कोशिश करेंगे कि हम पॉट्चुगीस को अलग करने के लिए कोई दिवार बना देंगे, वाल बनाने दग जाएगा. तो नीनो दिको ना गएगा, अच्छा, ऐसा, एक तो हमारा जो है, दियू बोले थे, तुम जह द बलाते हैं, और फर सुनने में आया कि बहादुर शाह पानी में गिर गए and यह तो किसी को नहीं बता. ऐसा कहा जाता है कि उनका पैर सिर्फ हो गया और फिर उना अपनी में गिर गया, और बच नहीं पाए. एपानी नीनो दी कुन्हा दूसरी साइड हुगली साइड है यहाँ पे भी यहाँ पे भी बंगाल में भी थोड़ा एंट्री दे रहे है तो इसी पे सवाल पूछा यू कि ने सभारी कि सब्सक्राइब कर भी सकते हो अभी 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 ज्यान अधूरा है राइट जब आप गुजराट डैनस्टी पढ़ लेंगे जब आप अक्षी चारों को रिकागनाइज करेंगे अभी हमने बात करी महमुद बेगाडा की भी बहादुर शाह के भी राइट है ना बट मुहम्म से भी दिया जा सकता है दिया जा सकता है लेकिन लेकिन स्टिल यहां जो है रीड गुजराट डैनस्टी तो बढ़ते आगे तो तो ओवर और वाट वाट वी रियालाइजिंग कि भाई पहले 50 साल कांगे हमारी टाइम लेंग लगभग 40-50 साल हमको दिख रहा है कि ठीक जा पर प्क्राम में ना रही हुए बंदिया तो राज जी करना नहीं हैं इनको हमको जो है एक अच्छा विजर्ड प करहता है रही बिज्नेस में ट्रेड में हमारा आप अच्छा खासा और उसीस संवय वांट रइट नव ओ तो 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 यहां पर यहां पर जो पॉट्चुगीज हैं यह लोकल राजाओं के जो युद्ध हैं उसमें एक दूसरे को मदद करते रहेंगे वर इसमें शुरू से शुरू से ही क्या करेंगे तो बहुत युद्ध हुआ करता था विजय नगर में और यहां पर जो छोटे छोटे राज जहें इन में बहुत युद्ध हुआ करता था तो पॉट्चुगीज क्या करेंगे पॉट्चुगीज कहेंगे अच्छा बहुत बढ़िया अगर यह युद्ध है तो Portuguese कहेंगे हम विजय नगर की health करेंगे तो वो विजय नगर के साथ align हो जाएंगे तो विजय नगर का होना विजय नगर is very very strong empire इनिशली तो नहीं जबी लोग आए थे but from 1509 to 1529 यानि अगेन इनिशल फेस में ही even during the time of kunha यहां पे जो राजा है नहीं कुनहा नहीं कहना चाहिए कुनहा तो आएंगे अभी but हाँ यहां पे जो राजा है वो है कृष्णदेव राया तो यह काफी strong empire है इस time में काफी strong empire now इस strong empire के साथ Portuguese का होना कहीं न कहीं Portuguese के you can say survive करने का बड़ा कारण है विजयनगर की छत्रचाया में यह लोग आराम से ग्रो कर गया है अगर यही कोई ऐसा राजा होता जो उन्हें ना support करता जो उनको देखता यह तो पोप लेके बत्पमीजी कर रहे है तो हो सकता यहां पे टाई कर देता क्रिष्ण देव राय के साथ है क्रिष्ण देव राय को नहीं चैलेंज कर सकते आप यहां पे तो 20 साल जो इनिशल 20 साल है जो उनका बड़िंग स्टेज है उस बड़िंग स्टेज में यह वाला लैंस काफी ज़ादा स्ट्रॉंग है दूसरी तरफ यह क्यों सर्वाइव कर रहे है क्योंकि जहां पे चैलेंज हो सकता है वहां पे विजन अगर उनका अलाई है और बाकी सब जो राजा राजा है वो छोटे छोटे राजा है तो इनको कोई चैलेंज नहीं कर रहा है that is the reason कि ये लोग survive करते चले जाएंगे right now दूसरी बात इनका survival इसलिए भी हो पाया इसलिए भी ये लोग survive कर पाए reason कि इनके पास जो navy है जो technology है वो किसी और के पास है नहीं Chinese emperor ने कहा है कि इस side आना नहीं है trade नहीं करना है उनकी अलग कहान है right तो वो भी कोई competition भी नहीं है तो actually कोई competition नहीं है क्या कोई European power आ रही है वो भी नहीं आ रही Spain से पहले treaty of todis last हो चुका है कि तुम इधर हम इधर तुम पहले हो चुका है तो कोई competition है कोई challenger है नहीं एक Arab merchant challenge हुआ करते थे वो बिचारे side line हो गए right यह इनके पास कोई technology ही नहीं इनके जो है Portuguese के पास से तोपे है right and that is the reason they will keep on growing right तो आप देखो जो Portuguese का state create हो रहा है तो किनारे किनारे यह लोग पूरा मचा देंगे starting from dew अगर यहां आप देखिए starting from dew तो दू सूरत right इधर दमन तो यह पूरा एरिया दर चॉल right यह ना दबॉल देन आपका गोवा तो है यह उन्हें बात करी देन यह पूरा मलाबार एरिया हम कह रहे थे even श्री लंका right फिरिस साइट पुलीकट है पॉंडचेरी है नाग पतनम है मुसीली पतनम है and then इधर हुगली तो all these हुगली is important तो सारी जगाओ पर इधर बाला सोर है बाला सोर बाला सोर right अच्छा बाइद वे क्या ज़िए सारी साइट्स हम रट सकते हैं सारी साइट्स हम नहीं रट सकते हैं but UPSC साइट्स पर काफी सवाल पूछता है right मेरा suggestion है कि थोड़ा सा जब भी टाइम मिले तो साइट्स में उठाके जो है एक बाद देखोगी क्या क्या है ताकि नाम कुछ सुना सुना लगेगी हाँ यार ये कहीं साइट हमने देखी हमने बाला सोर कहीं देखा हुआ है right हुगली के पास ये था सतनाम हमने सुना हुआ है right है ना काली काटा हमने सुना हुआ है तो कुछ ऐसा सुना सुना लगेगा तो इट वी सूपर हेलफुल कि नाग पटनाम है मसूली पटनाम है right है ना कि हाँ ये सब तो ये तो खेर काफी famous हैं पुली कट हो गया famous है ये बट still अगर जो famous नहीं भी है बरूच है तो देखो आगरा में कहां है ऐसे करके तो देखते चलो तो ये रेलाइज कि हाँ भी इनका अच्छा खासा factory का establishment हो रहा है right है ना जगा जगा इस तरीके से establish होते जा रहे हैं ये जो state create किया है बड़ा state create कर लिया है right now now तो हम बात कर रहे थे कि क्यों survive कर रहे है and they will survive for very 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 long अच्छा आगे जाके जब विजय नगर अंपायर थोड़ा decline हो जाएगी तो जो आपके decan sultanat है यहाँ बताता हूँ मैं आपको तो आपने बात करी कि पहले विजय नगर अंपायर के साथ है ना विजय नगर अंपायर से दोस्ती है और उसके बाद जब विजय नगर अंपायर decline हो गई तो यह जो सुल्तान है जिसने decan के सुल्तान कहा जाता है right इन सुल्तानों के साथ भी उन्होंने treaty कर ली तो पंदरा सो सतर में इनके साथ भी दोस्ती हो गई तो इनीशली ये विजयनगर की मदद कर रहे थे इनी से गड़ने में आगे जाके इनी से ट्रीटी कर ली तो भाई सर्वाइब कर रहे, कौन ही चैलेंज करेगा तो 1870 समवेर, स्वरी, 1570 समवेर तो ये सबसे पहले आये थे और सबसे आखिर में जाएंगे आप देखेंगे, आजादी के बाद 1961 में जो गोवा है, जो इंडियन सरकार है, वो कैप्चर करेगी तो देल भी लास्ट वन तो गो तो ये इसलिए सर्वाइब कर रहे हैं, ये हमने समझा कि सवाल ये था कि भई कैसे पॉर्चुगीज कैसे सर्वाइब कर गए इतने ताइम लग दूसरा सवाल जो है, दूसरा सवाल, दूसरा पॉइंट जो है कि पॉर्चुगीज एडिमिनिस्ट्रेशन कैसे हो रहा है जो गवर्नर के हम बात कर रहे है, गवर्नर वह administration कैसे हो रहा है wise roy so portuguese administration now portuguese administration has two three things थो हम बात कर रहा है administration now administration में एक तो है vice roy vice roy right जैसे कि हम बात कर रहा है तो एक vice roy ना उसकी या उसकी advisory होगी या फिर counsel होगी यह रई दूसरी एक पोस्ट है विच इस वेड ओर दा फजेंडा वेड ओर दा फजेंडा तो वेड ओर दी फेंडा जो है वेड ओर दी फेंडा तो टेक्निकली यह देखता है रेविन्यू बिजनिस और कारगो कि कितना माल कहां से खरीदना है कहां जाएगा तो वाइसरोई इस ओर आपा फैसा कहां से जायगा question यह जो पूरा discussion है वो वड़ ओर दी सेंडा अब यहां पर एक और तरम आता है factor प्रक्टर इस पर्सन फॉर ग्जाम्पल लेट सिक चिन है कोचिन में आपने लगाई एक फ्याक्टरी इस फ्याक्टर इस इंचार्ज यह दो फैक्टरी इस बात को तोलग समझते हैं right factory की क्या जरूरत है क्योंकि factory हमारे दिमाग में है कि machine होंगी, right को समान बना जाएगा है ना, अब इस बात को तो लोग समझते देखो, ये लोग जो काम कर रहे हैं, ये लोग A से B trade कर रहे है right mat trade, A से समान खरीदा B में जाके बेच लिया क्या कोई अपनी processing है नहीं क्या अपनी कोई manufacturing है नहीं सिर्फ समान खरीदना है बीपे बेचना है यह हो रहा है तो factory का मत्रब यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ होता है वेयर हाउस तो factory technically is nothing बटा वेयर हाउस कि हाँ आस पास का जो भी समान है वो खरीद के यहां रख दिया और फिर जहाज में चढ़ाया और बेच के आगए तो factory सिर्फ यह है now factory gradually क्या होने लगेगा कि भाई इतना सारा समान है इतना करोणों का समझ जरते हजारों लागों का समान है यहां पे तो factory में क्या होगा अब फिर आगे जाके fortification कि भाई इसकी किलाबंदी कर दो ताकि कोई इस पर attack ना कर सके इसको loot ना सके तो देखो हैं तो यह लोग business के लिए राइट आये तो यहां पर trading के लिए बट क्योंकि क्योंकि भाई हजारों का समान है राइट कुई चोरी कर देगा कोई local attack कर देगा एक अदबर होगी जो अगर कोई attack होता है तो इसको handle कर सके अब यह आप कहेंगे कि zamoran क्यों accept करेगा राइट तो पहले दिन नहीं accept करेगा पहले दिन कोई भी राजय accept नहीं करेगा बट ग्राजुली ग्राजुली ऐसा justification दे देगे कि हां security issue है local attack कर लेते है चोर आ जाता है तो हमको एक दिव acceptance के साथ they will have fortification they will have army and this is how this is how जब हम factory कहते है कि कहीं factory established हो गई तो देर इट सेक्योर प्लेस पहले खाली बिजनेस होगा फिर वहां कहीं fort vote बना देंगे कभी कोई किला खरी लेंगे कि हां इक किला हमारा हो गया right so this is how this is how the business will proceed okay technical term भी समझना है थागी हम समस्ते चलेंगे हां कहीं ज़रत पड़े now एक छोटा सब कॉंसेट है religious policy of the Portuguese religious policy of the Portuguese इसलिए important है क्योंकि पूर्टगाल कहता है यह वो Christian dumb का head है Christianity का वो head Christianity spread करेगा तो Christianity spread यहां भी करेगा दूसरी important बात उसकी Muslim से दुश्मनी है पहले ही दिन से रइट तो चाहे वो North Africa के moors हो या Arabs की moors हो यानि Muslims तो वो Muslims के खिलाब एक बात राइट आंड जैसा कि हमने समझा Christianity spread करना काफी important है अब इसमें एक इवेंट आती है Goa Inquisition राइट गोवा Inquisition this is 1540 तो फ्रांसिस जेवियर तो फ्रांसिस जेवियर केम तो इंडिया राइट है ना जो है फ्रांसिस जेवियर केम तो इंडिया and he was he came to India because कि हाँ उन्हें Christianity spread करनी है इंडिया में भी spread करनी है और जब वो यहाँ पहुंचे तो उन्हें रिलाइस किया कि इवें जो Portuguese Christians है अब वो भी अपना धर्म फॉलो नहीं कर रहे है तो उन्होंने फिर चिठ्थियां लिखी बोला कि भाई यह सही प्राक्टिस नहीं है और जो बाकी के धर्म के जो लोग है उनको convert करना है if possible and all राइट है ना persecution शायद पर उन्होंने persecution suggest नहीं किया बट जो authority है उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है पुश करना पड़ेगा and this Goa inquisition started somewhere in 1542 जसमें हिंदू Muslims को सब को मारा गया and not only them अगर कोई Christian है और वो Christianity को follow नहीं कर रहा है तो उसके साथ भी उसके साथ भी यहां पर अत्याचार हुए कि किसी को जो है पहिये में बांध के पहिया पूरा घुमा दिया गया कि हाँ सारी हड़ियां उसकी तूट जाए यहां पर आप देख रहे हो क राइट लॉट अफ़ एट्रोशिटी जो है यहां पर हुई है अंडर अंडर इस तेंग जो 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 रिस्पॉंसिबल परसन माने जाते हैं कि हां जिनके इंडिकेशन से ऐसा हुआ इस फ्रांसरिड जेव एर राक दो फ्रांसरिड जेव एर इस नौर्ट बिहाइं डी जो है यू इस ए डाइग वहां इस पर थे और उन के देट बोड्य अभी इंडिया में ए तो उनकी देट बोडी एक चर्च दम तो इस चर्च में अभी भी फ्रांसेज जेवियर की बॉडी रखे गई है प्रिजर्व करके राइट है ना फ्रांसेज जेवियर यहां पे है जलो खेर वापस आते है ना ना कमिंग बाक सो रिलिजिस पॉशिश पॉशिश करी है उन्होंने कोशिश करी है कि क्रिश्यानिटी को स्प्रेड किया जाए और बाकी धर्मी के लोगों के साथ अत्याचार भी हुए है राइट दूसरा दूसरा पॉर्चुगीज ने कोशिश करी है कि कि किसी तरीके से हम अकबर को मौका मिला है तो अकबर को कनवर्ट कर ले अब होता क्या है एक वापस एक टाइम लाइन को लेकर आते हैं कि अधिसाथ में चाहता हूं कि हाप यह भी जानते चले हैं अगर आपको नहीं पता है तो हमाई तो हमाई यू फॉट्ट फिफ्टीन फॉट्टी मिने भागना पड़ेगा और इनकी वापसी होगी 5556 में इसे असोफ इमायू और 56 में इनकी डैथ हो जाती है और आप गहेंगे शर बीच में किसका राज्य है बीच में शेर्शाह सूरी का राज्य है और 56 में राज्य शुरू होता है अखबर का तो रफी आप समझे 1550 से समझे यह कि 1550 की बात कहीं पे 1556 से चोला सो पांच लंबा लग-ěक 50 साल का राज है दिस राज जिड़न होल को रहें हिस और को है कि मुझे बागी धर्मों को भी समझना में अपने अपने धर्म में उनको बहुत पहले रुची हुआ करती थी सूफिजब में भी बहुत रुची थी और धीरे धीरे जब उन्होंने बाकी धर्मों को जाना, gradually he started to become liberal, उन्होंने कहा कि बाकी धर्मों को भी जान लेते हैं, कि क्या होता है तो उन्होंने बाकी धर्मे की लोगों को बुलाया कि जरा अपने पॉट्चुगीस को भी बोला कि आपके अपने कृश्चन जो आपके अपने यहां पर, पॉट्चुगीस को लगेगा यहां पर, कि भाई, अगर अग्बर को convert कर लिया, Christianity में दो बात बन जाएगे, मजा ही आ जाएगा Enlis लिए यह वान्त काहिए तो भेजेंगे अपने mission तो अपने词 को पहले, एक को वीवा, मोंसल आपे आएँगे एक और मिशन भीजा जाएगा रहे एक और में बेजा जाएगा बट बट भ्र नेवर एबल टू निवर डेवर एर टू नवर एबल टू तर वेगोज अगबर का इंटेंशनी नी था अबर खाली जानना चाहते थे कि बता दो यार क्या होता है तुमारे धर्मों में रई तो इबादत खाना में सारा discussion हुआ, meeting हुआ, बट क्या अगबर convert हुए, of course not. इन्होंने जहांगीरी के time में भी कुछ कोशिश करी कि हाँ भी conversion हो सके, but overall, overall, जहांगीर जहांगीर भी liberal ही है, इन्होंने कहा कि भई आपको जो follow करना है, follow करिये, आगरा में जो है, जो religion आपको follow करना, follow करिये, right, in fact, आगरा में कुछ 20 लों को convert किया गया, and that shows कि जहांगीर इस लाइक कि हाँ, अगर कोई अपनी खुशी से convert हो रहा है, तो इस ओके, right, अब जहांगीर का राज ये कहां है, आप कहेंगे, तो जहांगीर अक्बर को उनके बेटे तकसीड करेंगे 1605 में, और जहांगीर का राज रहेगा 1628 तर, अगर आपने medieval पढ़ी है, तो बहुत आसान है फिर मेरे लिए, लेकिन नहीं पढ़ी है, तो मैं उन लों के वो बच्चे जुनों नहीं पढ़ी हुई है, तो उसके लिए भी थोड़ा सा जरूरी है कि आप समझते चले, तो हमने क्या समझा कि पॉर्चुगीज यूँ है, तो काफी लंबे टाइम तर, राइट है न, वह बात कर रहे हैं कि हाँ 1605 में, अकबर की डेथ हो रही है, पहले दिख दे रहा हूँ, 1605 में अकबर की डेथ हो रही है, स्टार्टिंग फ्रॉटीन नाइटी येट, सौल साल से ज़्यादा समय बीच चुका है, और इन्हें कोई चैलेंज नहीं कर रहा है, राइट कोई competition नहीं है, कोई challenge नहीं है, आराम से राज्य कर रहे हैं लोग, राज्य मतलब business, trade कर रहे हैं, कोई रोकने वाला ही नहीं है, तो Portuguese technically, till this point, have not faced anything, right, have not faced any competition, कहानी शुरू होती ही 1600 के बाद, right, 1600 के बाद कहानी शुरू होती है, समस्ते हैं, यहां से आगे क्या होता है, तो now, तो सबसे पहले इनकी मुगल्स से, पहले तो अशोक जए अकबर बुला रहे हैं उनको की खुदी अपने जो जीजर से फादर हैं, जेजूट फादर से उनको बेस दीए, लेकिन उसके बाद सबसे पहले इनकी दुश्मनी शुरू होती है, मुगल्स के साथ, तो कहानी शुरू होती है, आपकी सबसे पहले 1608 सम्वेर, 1608 में कैप्टन विलियम हॉकिन्स, नो यह कहानी दुबारा आएगी, ना मैं खादी आपको जो है, तो पहला चैलेंज जो आ रहा है, फर्स चैलेंज, तो 1608 में, 1608 में आते हैं कैप्टन विलियम हॉकिन्स, तो अब अंग्रेज ट्राए कर रहे हैं, इस ब्रिटिश, तो अंग्रेजों ने अपना एक दूद भेजा, कि हम लोग भी बिजनस करना चाहते हैं, बैग्राउन पताओंगा थोड़े दिर में, बटा भी पहले एक खरम कर दें, तो अंग्रेजों ने अपना एक दूद भेजा, कि भाई जो है, जाओ और बात करो, बात करो जहांगीर से, राजा से मिलो, और जो है, बात करो कि हमें ट्रेट कैसे करना है, कुछ हमको पर्मीशन दे दो, कुछ हमको ऐसा फर्मान दे दो, तो जाके पर्मीशन मागो, तो 1608 में कैप्टन विलियम हॉकिन्स, अंग्रेज, अंग्रेजों के राजा, जेम्स वन किंग की चुठी लेके पहुँचे जहांगीर के पास, राइड है ना, कि जो है, भाई, जहांगीर जी, यूनो, हमारे पास हम चाहते हैं, कि हम यहाँ पर ट्रेट करें, तो पहले तो पॉर्चुगीज ने काफी रोका, उस समय फादर पिंधी रोवहीं थे, उन्हों का नहीं नहीं जाने मत दे ना, रोको इसको, जो पॉर्चुगीज अथोरिटी है, उन्हों ने भी रोका उन्हें कि नहीं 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 इनको मत जाने दो, राइड, बट सम्हाव, हॉकिन्स पहुंच ले, हॉकिन्स पहुंच जाहंगीर के पास, राइड, जाहंगीर समय दे, अब हॉकिन्स को तुर्की आती है, राइड और जाहंगीर को तुर्की आती है, तो दोनों अपसोचों किसी ट्रांस्लेटर के जरौत ही नहीं, दोनों एकदम मज़े से बाते कर रहे हैं, जाहंगीर के रहा है, तुम मेरा तुर्की खान है, खान दोस्त है, इंग्लिश खान, इंग्लिश खान है, राइड है ना, उनको नाम दिया, कि इंग्लिश खान कितना बढ़ियां तुम से बात होती है, दोस्त है, तुम मेरा यारों का यार है, वह दना कि इंग्लेंट से आया मेरा दोस्त को सलाम करो तो यहां पर सलाम हो रहां मस्ती हो रही है बढ़ियां तो फिलाल जहांगीर is very happy talking to him तो overall कुछ दिर रुके भी यहां पर 1608 समवेर आ रहे हैं और 1611 तक रहेंगे तो तीन साल यहीं रहेंगे आपको जहांगीर को persuade करना है जहांगीर को convince करना है तो भी जहांगीर से कहेंगे कि जैसे राया साथ हमको बाठ्षाचा इक permission चाहिए तो पूछेंगा जहांगीर क्या चैनिक क्या पार्चुगीस का राइड क्या पॉर्चुगी से थाहां गी थोड़ी दिर करेंगे हां बट जो पॉर्चुगीस अथारी तो कहने करने देंगे बात ही नहीं बने गए तो नहीं है रइड बात नहीं बनने वादी तो सो मीन वाइड मीन वाइड बाकी तरीके से खुब ध्यार रखिेंगे जो है विलियम का विलियम से कय Clem कि भाई तुम मंसब्दार मंजाओ तुम्हें वाले से मुबारक शागी बेटी से राइट है ना तो जैन ओवर आल ओवर रॉल ट्रीटमेंट इस गोड बट क्या पर्मेशन मिल पाई क्या काम बना ना काम नहीं बना 1611 में वापस चले गए रैट हमें लागा बात बच गई पॉर्चुगीज बच गई यहां पर बट बट देन 1612 में अंग्रेजों ने अंग्रेजों के एक जो है कैप्टन है कैप्टन बेस्ट और यह हैं बेस्ट बेस्ट ने क्या किया हरा दिया भई तो अंग्रेजों का एक शिप है ड्रागन लेड़ बाय कैप्टन बेस्ट और इन्हों ने पॉर्चुगीज फ्लीट को हरा दिया रैट इस इस 1612 तो 1612 में पॉर्चुगीज हार गए रैट अना अब यह जो हार है इस विल्स यह है झाहंगीर कि हां यह लोग कर सकते है पॉसीबल है और तब कहीं जाके जहांगीर परमिशन देंगे कि 1613 में अंग्रेजों को परमिशन देंगे कि ठीक है जा सिम्रान जा जीत ले अपनी जिंदागी 1613 में he will say कि चलो ठीक है कोई बात बहुत बढ़ी है तो अभी जहांगीर के कुछ ट्रेडिंग शिप्स ते उनको सीच कर देंगे जहांगीर गुस्से मा जाएंगे क्या यह क्या बत्तमीजी हो गई तो यहां से सोचो तो पहली बात तो चैलन्ज आ गया और दूसरी बात यहां जो है जो है जो फेवर था वो फेवर जा चुका है राइट जहांगीर की नजरों से गिर गए लोग जहांगीर अब पॉर्चुगीजी को बहुत सपोर्ट नहीं कर सकता है अब जहांगीर के बेटे है शाह जहांगीर को आफटर जहांगीर कम शाहां अब शाहां का जो राज है यह 1658 है अब जहान अब शाजहान के राज्य में अब होगा क्या कहानी है सोला सो बत्रिस की लेट उसे अधर टाइम लाइट तो एक मैंने बताया आपको कि जगड़ा हो गया सोला सो तेरा द esaire's with respect to जहांगीर किन से बनना बंद हो गई अघ्धा जगड़ा हो रहा है शोला सो छबतिस में इस स्टोरी इस रिस्टे creepy अधिश रॉभार की कहानी में क्या है रैट तो यह हम करीरर ऑफ पॉर्टुगीस समझ रहें कि पॉर्टुगीज overall overall क्या रहा है इनका करियर क्या रहा है let's try understand तो अच्छा दूसरी बात एक और बात Portuguese की कहानी में लिख दे 1612 defeated by British ये भी तो बहुत बड़ी बात ये भी तो बहुत बड़ी बात है ना 1612 defeated by British right so this is this is the complete career of Portuguese but 1632 की स्टोरी complete करते हैं 1632 now in 1632 what is happening 1632 somewhere तो ये कहानी है हुगली की बंगाल की बंगाल नाव हुगली फ्लरीश हो रहा है ये लोग हुगली से ट्रेड कर रहे हैं बट सबसे गलत काम यहां पर क्या कर रहे हैं यहां पर लोगों ने ख्रिएट कर ली है monopoly बहुत सारी चीज़ों क्यारें की सॉल्ट हमी बनाएंगे एंड इंड क्यारें टुबागो में monopoly है monopoly तो बैको प्लस कह दिया कि हमारा custom house है भाई हमारा custom house है झारे लोग जो यहां पर trade करें हमको पैसा देंगे तो इस तरह का पूरा युनो मनमर्जी चल रहा है कहां पर हूगली में रइट है ना हूगली बंगाल एरिया बंगाल एरिया में इनकी इस तरीके से मनमर्जी चल रहा है रइट अब इसमें इन्हों ने एक और काम शुरू किया स्लेव ट्रेड अब जो गरीब हैं उनके बच्चों को खरीदा उनको खरीदा कुछ इस तरीके का इन्होंने स्लेव ट्रेड चालू कर दिया यहाँ पे गलती से यह जो स्लेव यह खरीते थे उसमें उन्होंने शाजहां की वाइफ शाजहां ने ताज महल बनवाय था क्या हो रहा है देखते क्यों नी कुछ करते क्यों नी तो शाजहां की यार वाइफ से डाट पड़वा दी इसमें अभी रुखो सही करता हूँ तो नाव ही विल आस्क ही विल आस्क हिस जो है कमांडर कासिम खान जो गवर्नर बेंगॉल है कहेंगे जाओ भाई और वार कैप्चर हो जाएंगे राइट सो दिस आओ दिस इस वाओ दे लॉस्ट दा फ्यवर अफ व मुगर्स वह अंग्रेजू से भी हार गया और जो सबसे बड़ा जो राजा है जो सबसे बड़ी सल्तनात है यहां पे राइट है ना चाहे वो आपके जहांगीर हो चाहे वो शाहां हो इन दोनों से भी नहीं बन रही है दोनों से नहीं बन रही है तो अब पॉर्चुगी यहां पे सर्वाइव नहीं कर सकते राइट एंड ऑफ देर स्टोरी राइट उसके आगे कोई रेलेवेंस इंकर रहेगा नहीं तो तो इस इस्टोरी ऑफ पॉर्चुगीज कहानियों और आगे बढ़ाते हैं ठोब पॉर्चुगीज लंभी कहानी है क्योंकि बैक्ग्राउंड भी है और प्लस जो है प्लस इस्टाबलिश करना पहली बारी रइट तो या तो इस टाइम लाइन को और आगे ले चलते हैं और मुझे मीद है कि अब आपको अज़ा विकें स्किप दिस टाइम लाइन आगे ले चले तो बात बन जाईगा अब कोई क्रिवीजन एक बार में फिर से याद दिला दू जिन्होंने दो लड़ाइएं लड़ी एक आपकी चौल पर एक आपकी दीव पर और फाइनली उसके बाद इन्होंने कहा कि हम वापस जा रहे हैं वापस में पिर वासको वापस आए बड़ कोई रेलेमेंस नहीं उनकी निनो दी कुनहा का जो टैनियोर है हमने जाना कि इसम पस्ट फॉल बाद उर्शा लिख लो इसी में अग्रेज आच चुके 1608 में चैलेंज कर दिया राइट हॉकिंस आच चुके और 1612 में अंग्रेज इंको हरा भी देंगे तो अब कोई करियर यहां पर रहे नहीं रहा है कुछ बच नहीं रहा है यहां तो आगे चलते हैं तो अब बात करते हैं कि पॉर्चुगीस का तो वर्चस साइड हो गया राइट बट्ट देन तो डिक्लाइन ऑफ पॉर्चुगीस मोस्टी वी आफ डिसकस्ट एक पॉइंट वसमें और याट करना चाहूंगा कि जो बची खुची खसर बची खुची खसर जो कसर जो रहा गई थी राइड है ना वो कहां पे खतम हो जाती वो भी बात कर लेते हैं कि क्यों डिक्लाइन होता जा रहा है जब पॉर्चुगीस आये था 1498 में तो हम कहा रहे है तो छोटे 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 राज यह रहे हैं कि सोला सो तक आते आते उसके बाद भी एक तो इंडिया में बड़ा राज्य क्रियेट हो चुका है रहे है ना एजिप्ट में भी दूसरी बात दूसरी बात जो चैलेंजर्स आए हैं फॉर एक हमने बात करी इंग्लिश की बटेक और आएंगे डच अभी इंग्लिश और डच जो आ रहे हैं यह टेक्निकली जादा स्ट्रॉंग टेकलोजिकली जादा एड्वांस हैं तो यह इनकी जहाज़ों को मूग की किनारे हो रहे हैं उससे भी बड़ी बात यह है पॉर्चुगीज को कोई पसंद नहीं करता है यह पॉर्चुगीज जो है इसकी जो इद्जद है वो चोड जैसी है पाइरेट जैसी है समुत्री लूटेरे यह जहाज जा रहा था उसको लूट रहा यह कौन सी बात होती है तो टेक्निकली कोई पसंद भी नहीं करता है इनको राइट अंड डिस वर आल्सु वन आफ रीजन की हाँ जो है यह लोग सर्वाइब नहीं कर पा रहे है प्लस प्लस एक और जो बची खुची खसर रह रह रही थी यहां पे यहां पे राइज हो गया मराठास का सेविंटी में वैड़ाष्स की यह फूराएज होगे, अब जब मराठास का राइस हो गया, POW यह कुछैंका खेली टρίम लेकर ना, तो साल chronा साल से आसे हमारा बसीन हमारा तो टेरिटरी भी देखे चले जाएंगे राइट अन्डिस इस क्यूमिलेटिव ली विल रियलाइज कि हाँ पॉर्चुगीज और साइडलाइन हो गया राइट प्लस प्लस उनके पास ब्रजील आ चुका है और ब्रजील उनको जादा प्रॉफि इस पर खर दिया है बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो हमने जहें बात करी है तो यह अब बात करेंगे बागे बागी कहानियों में इतना नहीं है जितना हमने पॉर्चुगीज में बात करी एक्सेप और ब्रिटिश अगे तो नाओ लेट्स लॉक अगवाउट तक दच तो डच तो डच की जो कहानी है रए डच की कहानी होती शुरू होती सोला सो दो में वह उने कहा कि हम भी इतना बढ़ियां बिजनेस कर रहे हैं पॉट्चुगीज तो हम लोगी करते रएट है ना वाइन आट हम लोगी जा कि इंडिया ट्रेट करें राइट तो दे विल भी लाइक की हाँ जो है भी शुट अलसो गो और दू द बिजनेस तो सोला सो दो में सेट अप करेंगे वह अपनी सबसे पहले जो है कंपनी रच शीन जेलो टू सम्वेर दी आईसी डच इस्ट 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 इंडिया इन्हों पहले बिजनेस पहले अपना यह सेट अप किया फिर उन्होंने कहा कि हाँ चलो चलते हैं इंडिया चलते हैं नाव ड़्च यू रियलाइज तो 1602 इन्होंने डच इस्ट इंडिया कंपनी शुरू करी राइट और 1605 में 1605 में इन्होंने इनोंने क्या चाप्चर कर लिया एंबोएण आइड एंड वाइन आध एंडॉएड तो फर्स्ट अफ आर्फ्ट आ दे हैव एंडॉएड कियू झांड इन्डॉएड ही इंडिया कहांसे विज्यादा इंडोनेशिया पे फोकस करना है राइट और एंबवायना अंडर हुआ करताथा पॉर्चुगीस के यानि पॉर्चुगीस को पहला जटका लगा इंडोनेशिया में इंडोनेशिया में इंडोनेशिया में हमारा हुआ इन्होंने कहा कि 1605 में Schönอ आरे विलने टिमन लट जो पॉचूगीज हैं, उनका यहां बहुत अच्छा वर्चस्व है यहां भी बहुत अच्छा वर्चस्व है ओवरॉल इधर भी ये लोग चाहे हैं हों है श्रीलंका एनौल तो कुछ सेव स्पोर्ट अगर बच रहा है तो मसूली पठना यहां पर हम थोड़ा एजली एंटर कर पाएंगे यहां से कहानी शुरू करते हैं तो मसूली पठना यहां से लगना शुरू होता है राइट नाव नाव आफ्टर डाट ग्राजूली देविल कीप ऑन एक्सपांडिंग अगें अगें डिटेल इंपोर्टन नहीं है प्रचिडी करेंगे alledंगे ब सुरत कर पाँएंगे नहींव सब्सकांगे विम्लीपतनम कराईकाल चिन सूरा बरा नगर कासिम बजार उर्शीदाबाद एटसेक्र एट्सेक्र मैं आपको रफ आइडिया दूँ अगर पॉर्चुगीज के इस्टाबलिश्मेंट तो इनका जो इस्टाबलिश्मेंट है ग्राजली बढ़ते बढ़ते इनकी एक ग्रूपिंग है यह वाला जो डशी फैक्टरी जिसमें कुछ गुजरात में है और एक आग्रा में है यहां पर हेड़कॉर्टर है सूरत दूसरा दूसरा जो हमने समझा कि फैक्टरी की जो स्टार्ट हुआ है इनका जो ओवरॉल जो करियर स्टार्ट हुआ है वो इस एरिया से हुआ है इस एरिया से उन्होंने सबसे पहले शुरू करी है तो सबसे पहली फैक्टरी इन्होंने बनाई कि हाँ इस इस मसूली पटनम तो टेखनीकर यहां पे यहां पर परस्ट एरिया जहां से उन्हों ने रीच रू करें तो मसूली पांप से कहानी शुरू हुई है तुछ से लिए उसके बाद उसके बाद जो है एक जगा है निजाम अपटना निजाम अपटना right and by 1608 somewhere they will also enter Puli Cut Puli Cut, Puli Cut will become eventually their headquarter right, यहीं पे एक fort बनाएंगे, Fort Gelderia right, Fort Gelderia and this is happening in 1608 1610 1610, Fort Gelderia this will become their headquarter Puli Cut becomes very very important Puli Cut right, so this is one group the Fort Gelderia, Puli Factory, Fort सब यहापे सेटप कर देंगे लो right, another thing is another thing is की एक उनका जो hold है including one is Shri Lanka right, की हाँ एक इनका headquarter Shri Lanka भी है और एक इनका headquarter या residency या ग्रूपिंग मलाबार भी मलाबार तो डच्छ मलाबार ना मलाबार इंपॉर्टेंट प्रेसे आर कोचिन अन कोई लोट यह इसे बात कर रहा है तो कोचिन और कोई लोट नव अनदर ग्रूपिंग इस यार बंगाल दूस पार्ट जहां पे उनके इंपॉर्टेंट प्रेसे हैं हुगली और चिंसूरा रइट दो प्रेसे यहां पे इनके इंपॉर्टेंट है इनसर इनसाथ 1627 में 1627 एक जगा है पिपली वो उनका पहला उनका पहला ट्रेइडिंग पॉर्ट फर्स ट्रेडिंग पॉर्टेंट है यहां दो यहां से कहानी शुरू होई ऐसलिव इमपॉर्टन हो जाता है इसलींग पॉर्ट प्राइट को सब्सक्राइब टॉछ प्राइट मेजर सुझ अ इंधनेदश मेजर ते टेटीद इंट पॉच इंट सिल्क एंपन डीन एंटो सिल्क इंटीर इंट व्हां तॉटन इंडिगो इंटिक spices pepper rice of opium you trust a not written all right yeah rice of your mana please it's much better gap to your head it's gonna down correct okay so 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 this is how this is how they have grown this is how they had they are they have spread in India right such as a growth in India or और इधर के अगर हम मेन फैक्टरी की बात करें तो सूरत सूरत आप मार्क कर सकते हो और एक और फैक्टरी आप लिख सकते हो एहमदाबाद कि इस तरीके से अपना ट्रेड करें शुरू करें हाँ इस तरीके की एह सट अप रिए कर्जान को जिन यहर प्रसytyy नहीं कर रहा हर वित कर सकता इस पर कोई फैक्टर बैठ्छा हो और किसी प्लेट औरेट आ tutor तो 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 यह नाव यहां पर एक और की समझने जायक है कि अंग्रेजों से इनकी शुरू से लड़ाई है राइट वाइवाइवाइवाइवाइव देखा था कि इसी के पार्लेली 1608 में 1608 हम बात कर रहे थे हॉकिन्स की राइट कि हमको सूरत पे फैक्टरी बनानी है तो टेक्निकली जो डच की ग्रोथ है और जो अंग्रेजों की ग्रोथ है वो अल्मोंस्ट एक ही टाइम में एक दूसरे से कंपीट कर रहे दोनों ही बिजनस करना चाह रहे दोनों ही 1600 के बाद आए एक 1605 मसूली पतनम में आ रहा तो चाहिंट्स कंपीट कर रहे हैं दो जाइंट्स कंपीट कर रहे तो यह बहुत्त होगा औरहाय बहुत्ध हो अगॉच्छर आव बहुफ दो टो रहे ना तो नाव देर यहम अशनचांट कर एक एक फेमयस जो इमपरेंटे पंटिट है किसो सिक स्क्षीन ट्री एंगॉए एंबॉइन मासकर एंबॉइना मासकर एंबॉइना में कतले आम हो गया एर गुद लेधल इंबॉइना मासकर iMr. M. तो अंग्रेजों का थोड़ा सा यहाँ पर यूनों अकम बाक फिट बाक हुआ कि नहीं जो है हम नहीं करेंगे और देन देर अंटिपल फाइट 1652 में एक बार वार हुआ है देन 65 में वार हुआ है तो हर दस साथ बीवार हुआ है राइट बट बट वन इंपोर्टेंट वार इस वार इस 1665-67 तो 67 के आस पास 1667 अंग्रेजों और डच में लड़ाई हुई है अंगलो डच डच वार और इन दोनों ने एक समधारी से कहा कि भाई ऐसा है मैं इंडिया में फोकस करूँगा राइट और डच कहेगा कि मैं जो है इंडोनेशिया पर फोकस करूंगा यह साउथी स्टेशा में फोकस करूंगा तो आज से भाई हम दोनों के रास्त्या लाग ला गया है एंगला आप अधर फोकस करेंगे राइड यह छगड के क्या ही मिल रहा है तो from here you can say कि हाँ वे है आपका जो है यहाँ पे अंग्रेजों का जो में फोकस है वो है इंडिया नाउ नाउ लास्ट पॉइंट ऐलाड एक फाइनल फाइनल कोशिश करी थी डच ने इन 1759 राइट और यह जब वहां पहुंचेंगे तो फिर से दिखेंगे इसमारी बैटल ओब बेदारा तो बंग इसके बाद थोड़ा बहुत ट्रेट रहेगा डच का इंडिया में अधर वाइस कुछ आइसा रेलेवेंस नहीं है कोई इनका इनका कोई फाइदा नहीं है आक्चलिए को यह चोटी सी कहानी डच की है इसमें एक छोटी सी बात और आड़ कर रहा हूं मैं इसमें पॉंडिचरी अगरे देखेंगे ए राइड लेट लिट अव ठीट ब्रिटिशर जो अब जब फाइदा हो राए तो कहीं न कहीं इनको भी लगराई कि हम भी इस प्रॉफित में जाएं हम भी बिजनस करें अगर जो है पॉट्चुगी पिछले 100 सालों से इतना बढ़ीयां बिजनस कर रहा है तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते हम भी जा सकते हम भी कर सकते तो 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 इस्पेशली इस्पेशली कुछ और इवेंट भी हुए है जैसे फ्रांसिस देख जो ह अगर यह पॉसिबल है तो हम भी चलते हम भी करेंगे बिजनस आपके यह आइडिया आया है कि हम भी हम भी चलते हैं है नाव तो अगे नाँ अगें वन्मोर ताइम लाइं लाइं लास्ताम लाइन लाइन पर भॉडशे इस बार नाव 15.99 में पहली बारी जॉन मिल्डेन हेल जाते हैं मिलते हैं अक्बर तो जॉन मिल्टन हेल ने इसे मुलाकात करी अगबर से पूचा कि हम ट्रेड करना चाहते है बुस्नस करने देंगे अगबर ने का हाँ ठीक है कर दो ट्रेड राइट बिल्कुल कोई बात नहीं राइट यहां पर ने खाल ठीक कर दो चलेगा राइट नाव नाव जब इसके बाद, अब मिर्टेन हैल वापस गए, वहाँ पर जाके खबर सुनाई कि अक्बर ने हा कर दिया है, अब देखो इंडिया के सामने, इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है, इंडिया के सामने ब्रिटेन बहुत छोटी सी कंट्री है, अब इंडिया के राजा ने हा कर सो चाइटर एशु कर दिया प्राइविट कंपनी को गया ठीक है भई जाओ करो ट्रेडिंग करो बिजनस करो कोई दिक्कत की बात नहीं है ति राइठ आ आपको जो है इंडिया से टेक्सटाइब गर्डा का बिजनस करना है जाईए जैसे भी आप कर सकते हैं टेक्स्टाइब स्पाइस सब्सक्राइब में जो भी है आप ले एक आईए डिस ला सोला सो नौ में कैप्टन होकिन्स पहुंचे अभी यह कहानी मोग से 1611 क्या कुछ हुआ नहीं हुआ पर 1612 में पॉर्चुगीज को हरा दिया यह बड़ी बात हो गई प्लस प्लस यहीं पे एक और बात आड़ करते हैं कि 1611 में आलसो इस्टाबलिश्ट फैक्टरी एट मसूली पटनम तो पहली फैक्टरी मसूली पटनम और 1613 में सूरत की परमिशन मिल गई तो सूरत तो नाव दे हाव टू इंपोर्टेंट प्लेसे तू इंपोर्टेंट प्लेसे पर उनकी फैक्टरी आचुकी शुरुआत हो चुकी रेइट तो नाव अब क्या हो रहा है अब अंग्रेज अंग्रेज भी अपनी जड़े में बि पर शूरत क्यों पहुंच रहा है तो सवाल है कि जैसे हर बमबे रोडे आक्टिंग करने के लिए क्योंकि वह cat industry है एक हूश काम होटा है एंडलो इसमिन्टन बोचा मिलेज ए प्रमेशन दिलवा दो रइइड विवयलर्ट तो सूरत सूरत जो प्र्लेइक आपिन से सीर्थ हमने देखा है कि हाँ पॉर्चियों की जहार भी गए और सूरत पर फैक्टरी स्टाबलेश हो जाएगी by 1630. अब यह initial शुरुआत होई है. अब भेजा जाएगा थॉमस रो को. तो अंग्रेज कहेंगे कि हाँ भई थॉमस रो जाओ जरा मिलो राजा से मिलो. तो थॉमस रो जाएगा थॉमस रो अब यह जहांगीर के पास यह भी पहुँच गया. जहांगीर ने पहले खादर्दार यह अच्छी करी थी एक और महमान. अब कौन आगया है? थॉमस रो आगया है. कहां से? ब्रिटेन से. कि हाँ वहाँ की राजा ने भेजा है कि भाई जाओ और जहांगीर से पर्मिशन लेकर आओ. क्योंकि जहांगीर ने अल्रेड़ी सूरत की पर्मिशन दे दी है. तो बाकी लोग की पर्मिशन भी लेकर आओ. ठीक है चलो लेकर आते हैं. राइट तो नाव तो थॉमस रोईस हैर की हाँ भी पर्मिशन लेकर आते हैं. राइट जो है पर्मिशन लेकर आते हैं बात करते जहांगी इतने टाइम रहे भी अभी बहुत बड़ी बात है कि हाँ छोटी सी कंट्री है ब्रिटेन और इंडिया में कोई उनका अम्बैसेडर आया है उसको उसको एकडम हाथी पर घुमाया जा रहा है साध्यों सानों के पर चार राइट पूरे यूरोप चर्चा हो रही कि देखो बाकितने इजट ओर ये पूरा गाला जोगाला डिनर हो रहा है खाने पनीर बनाए है राइड यह सारी बाते जो है यहां पर यहाँ पर की जारी तो थामस रोब फेक्ट्री बना लो एंडबाद ने फैक्ट्री बरूज, राइट है ना यह फैक्टरी आप अड़ करें, तो नाव नाव दे अर ग्रोइंग, फ्रॉम हेर दे अर ग्रोइंग, नेक्स्ट, नेक्स्ट रिलाइज कि अब यहां पसे मैं आपको तीन लाइन दे रहा हूँ, कि मेजर तीन डेवलपमेंट, राइट मेजर तीन डेवलपमेंट, एक है 1630, एक है 1660, और एक है 1660, किता सिंपल, राइट कि 1630 में, 60 में, 90 में, 30 का पाहडा हो गया है, तो, 30, 1690, 90, राइट, 1630 is the story of madras, 30s, एक है न, 30s, not exactly 30, 1660 is the story of Bombay, and 1690 is the story of Calcutta, कितना सान है, राइट है न, तो, 30, 60, 90, तीनों की कहानी, राइट, आईए समझते हैं इसकी कहानी को, तो, नाव, अभी हटा रहो है, वापस आएंगे, तो, 1630, 1660, 1690, तो, 1632, इनको एक golden फरमान मिलता है, 1632, golden फरमान, अब यह golden फरमान उनको दिया है, गोल्कोंडा वाले, गोल्कोंडा का जो राजा है, गोल्कोंडा, तो गोलकुंडा के जो महराज है इनको जो है इनको एक इस एरिया में इनको क्या मिल गया है गोलकुंडा के सुल्टान तो टेक्निकली ये जो एरिया है इस एरिया में इस एरिया में इस इस गोलकुंडा इस एरिया में इनको क्या मिल गया है golden फर्मान मिल गया एक ऐसी permission मिल गई है जो कि कहती है कि आप हमको you know कुछ साल का एक fixed पैसा दे दो amount is not important but एक fixed पैसा हमको दे दो right और उसके बाद free trade उसके बाद जो जितना आपको समान खरीदना है जितना trade करना है आप करिये हम नहीं रोकेंगे ऐसा percentage नहीं कि एक लग का समान होगा पांच परसेंट जिस्टी दो गए ऐसा नहीं है राइट इस राइट कि एक बार हमको लमसम ड्यूटी दे दो उसके बाद आपको जो करना है करो एक तो इस तरह का arrangement यहाँ पे गोल कॉंडा में हो गया पहली बार आसा की टाइम त्रैक्ट्री सेट अप हो रही है इस हरी हरपुर रही हरपूर और बालास और दो फैक्ट्री यह ओडी सामें भी मिल रही है राइट तो मतलब कहने का मतलब क्या है कि अब इस साइड में इस साइड में भी इनको अच्छा है spread मिलने लग रा इन को थोड़ी जमीन मिली चंद्रगीरी के Raja, Right Çंद्रगीरी. तो चंद्रगीरी के राजा से इन को जमीन मिली Francis, Francis Deco और इनों ने मदरास setup किया. तो इस सी मदरास. अब मदरास क्या है कि मदरास इन है कि न rural हाइए हो रहा है जहां से जहां से जह है they will they will create a presidency this is you can say one of the strongest forward strongest hold they have madras right to madras 1639 we they are going to have madras so by 1639 1639 madras milra bhai madras right and yeah this is by frances day家 चंदगीर के नवाब नाई लिखना चाहिए तो फ्रांसेस दे लिख लिए रफ इस इस हाओ देट इस नेगोशेशन विल बी गूड और इनको बड़ा जो है यू नो बड़ी उपलब्दी हाथ लगी है फ्रांसेस दे को जो है मदरास हाथ लग गया है इस फर्स टार्ट सेकेंड सेकेंड सोज़सु साथ आट में होता क्या है कि जो जो पॉर्चुगीज की राजकुमारी है कैथरी उसकी शादी हो जाती है इंग्द्ण की राजकुमार किसाब है तो देर इस अ मैट्रिमोनियल रिलेशन्शिप बैशादी कर एक रिलेशन्शिप हो गया बिट्वीन मदरा बिट्वीन यूरोप सुरे बित्वी इन ब्रिटे इन अंड पॉर्टै पॉर्टुगल को आब दहेज में लोगों ने क्या दे दिया मॉम्बय दे दिया है रैइट तो यह जो शिक्टीन इसको दे देगा लिस पिले दो बाए 1668 1668 मत्रा बॉम्बे इनके हाथ अग जाएगा तो बॉम्बे कंपनी को मिल गया है लिस पर नाव टेक्निकली इनके पास दो बड़े स्टेट्स क्रियेट हो रहे हैं एक मद्रास important होने लगेगा eventually, मद्रास दूसरा important center create हो रहा है Bombay और धीरे धीरे सूरत को replace करने लगेगा अब सूरत important नहीं रहेगा Bombay important हो जाएगा पहले सूरत important था और तीसरा जो हमें center create करना है which is Calcutta अब Calcutta की कहानी और जान लेते है Calcutta और इसा स्टोरी Calcutta तो नाउ Calcutta तो 1662 की हमने बात करी कि Bombay जो है देज मिल गया था King Charles 2 को और ये Portuguese Portuguese की राच्चक्मारी है Catherine Vrigandza जिन सो शादी होई थी इनकी और इनको जो है देज में दिया गया था अच्छा Portuguese की देज में क्यों दे लिया थे राइट क्या ही है इसका तो उस समय बॉंबे ऐसा कोई बड़ा शहर भी नहीं है आइलेंड है तो मकसद यह था पॉर्चुगीज का कि उनको कहते हैं राजा सापको कहते हैं कि ब्रिटेन के राजा को कि हम आपको यह दे रहे हैं लेकिन हमको जो है हमको थोड़ा कि बंबे यहां हात्र रगए हैं देन बंगाल ना बंगाल की कहानी थोड़ी डिफरेंट बंगाल में बंगाल में होता क्या है बंगाल है तो देखो मुगस की अन्डल है राइघ मुगर्स परमीशन भी देनेंगे जाओ क्या आल कि यह समान जाने देंगे तो लोकल ओफिशल कही न कहीं परिशान करते तो यह सबसे बड़ी समस्या है सबसे बड़ी समस्या है फॉर फॉर वी बिटिश्ट इन सब जगाई लोग इस्टाबलिश हो रहे यहां पर यहां पर यहां पर पहले शास्ता खान से रिक्वेस्ट करेंगे बट यहां पर रड़ाई हो जाएगी दोनों के बीच में तो यहां पर अंग्रेजों की रड़ाई हो चुकी है मुगल राजा है औरंग जेव राइट यह अलग जो है एरोगेंट हो गया इनको लगा कि और अजेव को चलेंज कर सकते हैं राइट कुछ भी हो जाए औरंग जेव औरंग जेव राइट औरंग जेव चालेज औरंग जेव औरंग जेव कर दिया उन्होंने राइट तो पिटाई भी हुई भाई तो काफी काफी साइड लाइन हो गया है 1686 में होगली से भंगा दिये गया है राइट है ना होगली पूरी साक कर दिये थोड़ा बहुत इन्होंने भी हाथ पाह मारा बट स्टिल स्टिल औरंग जेव के सामने कुछ नहीं है राइट नाव दे रियलाइस्ट गलती हो गई है भाई क्या किया जाए तो जाके इन्होंने बोला सौरी सौरी गलती हो गई तो 1690 में वापस औरंग जेव से मुलाकात राइट जॉब चर्नौ की जम्मेदारी है तो जॉब चर्न तो यहां पर फाइनली डेविल स्टाबलिश जगा दी जाएगी सूता नती तो सूता नती में डेविल स्टाबलिश फैक्टरी यहां वापस बिजनस शुरू किया जाएगा रिक्वेस्ट होगा यहां जो है परमीशन दे दीजे तीन हजार उपर हमसे साल कर ले लिजे और ह श्काली घाट तो आसपास का एरिया भी खरी लिया और यही एरिया क्या बना यही एरिया है कैलकटा रएय है हेर-और यही जो फोल्ट बनाय था इसी का नाम रख वर्ट को यह कहानी है कि सग्या कर्क वहां पर ए rapport किया यह वहां पर ओर कोडिफिकेशन किया और यहां पर फोर्ट विलियम सेट अप कर दिया है अब अगली कहानी जो है वो शुरू होती है यहीं पर यहीं पर इसको खतब यह कंप्लीट कर रहते हैं कि नाव 1707 में औरंग जेब की डेथ हो जाती है तो 1707 इस डा डिवाइडिंग लाइन कि जितने इंपोर्टेंट मोगल्स हैं वो जा चुके हैं 1707 औरंग जेब डाइड और यहीं से हमारी अब ऐसा कोई डिवीजन तो है नहीं ऐसा थो नहीं आज से हिस्षी बजल गए ऐसा थो नहीं होता बठाब फिर भी मॉडर्टेंड यहां तो शुरू होती है अब तक हम तो टेक्निकली मेडाइवल में बात कर रहे थे पूरा डिसकुशन मेडाइवल में था रइट खेव खेव तो औरंग जेब औरंग जेब की डेथ हो चुकी है और उसके जो सक्सेसर यहां पर आए है क्या वो स्ट्रॉंग है कोई स्ट्रॉंग नहीं अंग्रेजों को रिलाइज होगा कि जाके एक बार पूछ लेते हैं कि जो पहले हमें परमेशन दी गई थी क्या वो एक्जिस्ट करती है तो सत्रा सो सत्रा में उस समय राजा है मुगल के फारुक सियार पारुक सियार के पास जाएंगे लोग राइट कहेंगे हमको परमेशन दे दीजे फरमान दे दीजे और अंड डिस लास्ट अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टन फरमान कि और अंग्जेव की डेथ हो चुकी है एक बार फिर से देखो तो 1599 में हमने कहानी शुरू करी थी राइट 1599 में जो है परमेशन लेकर आये थे लोग एक रिक्वेस्ट लेकर आये थे अकबर के पास हमने देखा कि हां 1609 के आसपास आये हौकिन्स कोशिश करी जहागीर के साथ नहीं बनी बात बट फिर भी 1613 तक सूरत की फैक्ट्री बन गई क्योंकि पॉर्चुगीस को हरा दिया था एक बारे 1611 में मसूली पत्ना में भी फैक्ट्री बनी गई थी फिर थॉमस रोग को भेजा तो वो भी कुछ-कुछ पर्मीशन लेके चला गया बरूच वगर आप आगयो राइट फिर तीस के आसपास ओडिसार मद्रास की प्राप्ति हो गई 1660 के आसपास बॉम्बे में मिल गया 90 के असपास कैलकटा भी स्टैबलिश हो गया तो तीनों important है किसे कहा जाता है भई यह company के लिए Magna Calta है बहुत ही important document को Magna Calta कह देते हैं तो इन्होंने कहा कि Magna Calta है company के लिए इस फर्मान में इन्होंने कहा कि भई बंगाल में 3000 रुपए दो जाओ करो प्लस अपने खुद के पासेजी मना सकते हो दस्थकत कर देना पास बन जाएगा और जाकर दिखा देनाratorIT동 होगे हां बही हमारा पास है कोई दिक्कत की बाद नहीं पास हो जाओंगे कोई दिक्कत नहीं होगी तुम्हें प्लस प्लस जह है कालकटा के आज पास और जमीन खरिदना चाहे खरिए इदम दिल खोल के दिया है रहे जो और जमीन खरिदो यार तुम कोई दिक्कत नहीं है हदराबाद में हदराबाद में आपको duty देनी की जुरत नहीं है तूरत में दस होजार रुपए दो जो मरजी करना करो duty फ्री हो जाएगा बिल्कुल प्लस जो कंपनी जो कॉइंस बना रही है क्या वो इंडिया में मानने होंगे हाँ भई मानने भी होंगे तो बढ़िया जो है एकदम खुल के दिल खोल के फरमान जो है यहां पे फारुक सियार कौन है और मैं इंट्रोड्यूस करूँगा अगला चैप्टर हो जहां पे हम मुगल क की बात करेंगे फारुक सियार इनके भाई बैंन सबकों इंट्रोड्यूस करेंगे तब करेंगे डिसकेशन अब अभी हमने समझा कि फारुक सियार ने बड़ी परमीशन दे दिया तो यहां तक यहां तक वाट वी अर्ड़ाइजेंग इपाई एक अच्छी growth मिली यह अचा तो एक और क्रियेट करें तुनोंब अगर क्रियेट करें कोशिश करी वड़ चली नियुक्त बहुत इक है ने रहे गुत ढूंटेंट यह ना बहुत मत बहुत हम ग्यूटटेश को बहुत बहुत ज Acts kup तो 1708 से नया नाम इस्ट इंडिया कंपनी तो यह पूरी स्टोरी है इस्ट इंडिया कंपनी की तिल 1720 तो 1720 पर हमने इसे कहीं रोका आए भी या ऐसा माल दो की 1750 तक यही है यहां पर अब लेकर आते हैं अगला कंटेंडर विच इस यॉर फ्रांस बात करते हैं फ्रांस की देखो अगर आपने टाइम नहीं साथ में बनाई होगे तो काफी असान हो जाएगा नहीं बनाई होगी तो थोड़ा मुश्कित होगा रैइट तो आई यह बात करते हैं आंगलो फ्रेंट चुराए विल रहे कि तो फ्रांस की बात करते हैं तो फ्रांस की पहले तो छोटी सी कहानी है सबसे आखिर में आएंगे भागते हुए बिल्कुए यह ट्रेन छूट रही हो होता ना कभी को बिल्कुए यह लपक के चड़के आप ट्रेन पकड़ते हो थोड़ी वैसी कहानी कि यह सब आच चुके हैं पॉर्चुगीज डच इंगलिश इनफाक्ट डेन्स भी आई चुके उसके बाद उसके बाद कहीं पता नहीं याद आया फ्रांस को कि हम भी कर लेते हैं राइध है ना अच्छा बिजनस हो रहा है हम भी चल लेते हैं राइध है अब ऐसा ऐसा कंपनी शुरू करी कहने का मतलब कि यह जो कंपनी बना रहे हैं इसमें गवर्मेंट का भी अच्छा खासा स्टेक है तो नव फ्रांस इंटरिंग इंटू दगें रइट डच को हम देख चुके हैं अगर आप भूल गये हों तो डच जो हैं नीदर लैंड तो यह वाली कहान कि भाई बनाओ हम लोगी बनाते एक कंपनी बनाते तो लूइस फॉर्टी ने कंपनी मनाई रइड मिनिस्टर कॉल बर्ट के बनाओ कंपनी पचास साल की मुनापली भी दे दी प्लस काम मदागास कर भी रख लो कोई बात नी मदागास कर मार पस पड़ा हुआ ले जाओ तो लेट लेट कि हां कहां भी 1606 में डच आ चुके है 1605 सम्वेर 1609 तक 1611 मालो तो 1611 से ब्रिटिश भी चालू हो चुके है डच भी आ चुके है यह पचास साल बाद आ रहे है वहीं बगल में रहते हैं I don't know why रइड है ना कि हां बही जो है इतने टाइम बाद दे रिलाइस कि इ सूरत में बना दो मसूली पत्नम में फैक्टरी बना दो रइट प्लस बंगाल साइट चंदन नगर तो वहीं तीनों जगा रइट बॉम्बे के पास सूरत मसूली पत्नम रइट और यहां पे चंदन नगर तो यह तीन इन्होंने पैजे प्लेसल बनाए and then France का जो सबसे बड के Francois Martin का इसमें contribution है and they had pondicherry. So this is how their whole story of pondicherry over somewhere here red pondicherry started. So pondicherry France का जो core center है वो pondicherry है. अंग्रेजों का जो core center है वो मदरास है. Understood? Right. So now to now the pondicherry. So pondicherry में ये लोग अपना business शुरू करेंगे then more places will come कि हाँ भी कराइकाल है, माहे है, बला सोर है etc. etc. Right. Now now, अब होगा क्या कि pondicherry की कहानी अगर मैं आपको थोड़ी बताऊं यहीं प्थोड़ा सा pondicherry की कहानी सुमते हैं तो pondicherry सबसे पहले Portuguese के पास था तो pondicherry अगर हम समझें, pondicherry तो सबसे पहले पॉर्चुगीज के पास था बट यहां के लोकल रूलर ने पॉर्चुगीज को रहा दिया और इसको देदिया डेंस को कि तुम लोग रहों यहां पे राइट है ना अब देंस पावर्वल हैं नहीं इन से ले जाएंगे डच और इन से यह वापस देगा राइट तो डच फ्रेंच से पॉर्चरी वापस देगा बट दें दें बाइ 1693 बेर देटी ओ रिज्विक आफर दिस मार जिसमें होगा कि भाई अपना पॉंडिचरी ले जाओ राइट पॉंडिचरी रिटन कर दिया जाएगा पॉंडिचरी इस रिटन विकाज आफ रिटि यहीं पर रिटन पर अलमोंस इन्हीं के पास रहेगा फ्रेंच के पास रहेगा और अट आट शौ साथ में आफर दिस साथ में ब्रिटिश बिटिश ले जाएगा तो पॉंडिचरी जो है वो इधर उदर कूटता रहेगा कभी इनके पास कभी उनके पास कभी उनके पास बट फाइनली मेजर टाइन के लिए जो पॉंडिचरी है वो फ्रांस का ही सेंटर रहेगा एना तो कि मेझर hard French का ही सेंटर रहा है बट अदर्वाइस ऐसे हाथ स्विच्छ होते रहे हैं पॉटने चरी के खेर सो ओवराल अगर हम समझें तो हाँ तो भई ये तो लड़ाई और जगड़ा चलता ही रहेगा तो इनकी डच से भी जगड़ा होता रहेगा जो इनके सबसे बड़े लीडर है फ्रैक को इस्मार्ट यहां पर मडगास करके आगे मौरिशस और रियूनियन दो छोटे छोटे आई रहें यह भी आपको सपोर्ट करेंगे हैं सामको कह दिया मदब अपनी सरकार अपनी कंपनी को कह दिया बट स्टिल स्टिल आर दे गेटिंग गूट सपोर्ट आर दे केपिबल आफ दूइंग विल रिलाइज नो रएट तो सिच्वेशन काफी खराब है अंटिल अनलेस अंटिल अनलेस डूपलेक्स केम इंटू पिक्चर तो नाव अब होगी अंगलो फ्रेंच राइवलरी अंगलो मतलब इंगलिश तो ब्रिटिश और अंग्रेजों की स्वरीर फ्रांस की थोड़ा नाम आएगा रॉबर्ट क्राइव आयो समस्ते है बस यहीं एक लास्ट बड़ा टॉपिक रह रहा है हमारा राइट आयो समस्ते है राइट थोड़ा पेशंस रखना पड़ेगा क्यूंकि चाप्टर देखो बड़े चाप्टर से इन चाप्टर को खतम करने में थ गुए ओष बाक यहीं दो भणकिविटेशग में थे ऐटे करेंंगे एग क्लस्में घर एग करेंगे तो इस रटेक रएक बड़ेगल अर थोड़ें बड़ा एट रहा है ड़्यूरों चाप्टर क करने आएग एगे अलासन ब्ल्प। कर द kerm सम्हीं मौ घाया shaping तो तो अंगलो फ्रेच रावलरी तो अब हुआ यह कि यहाँ पर एक एंट्री होती दुपलेक्स की पहले पर दुपलेक्स का बैक्राउंड बता वांको तो डुपलेक्स कुछ 1720 से ही इंडिया में थे 1720 से ही इंडिया में थे, he was also officer in french government बट देन कुछ confusion हुआ, कुछ time के लिए उनको हटा दिया, कुछ cases भी चला, but then finally he became governor, तो इनको governor head बना दिया, this head thing is coming by 1740 somewhere, 1742 में he became the governor, now duplex की खास बात ये है, कि he believes in, you can say, political expansion, इनका जो अप्रोच है, right, इनका जो अप्रोच है यहाँ पे, as a head of the, you can say, french company over here, तो इनका जो अप्रोच है कि मुझे political expansion भी करना है, मुझे यहाँ पे अपना sphere of influence create करना है, यह जो area है, यह मेरे control में होना चाहिए, यह जो सारे लोग है, यह सारे जो जिराद्य महराजे हैं, इनके साथ मेरा अच्छा उठना बैठना होना चाहिए, तो थोड़ा सा expansion का जो आप समझी है, कि हाँ जो भारत को गुलाम बनाने की बात है, कि हाँ हम एक colony बनानी है, उसका कुछ idea, inclination हमें यहाँ से दिखता है, यह नहीं है, वो thought process हमको दिखता है duplex में, कि अगर पहली बार कोई political expansion, political influence, कि हाँ हम जादा से जादा राजा मेरे control में रहें, ऐसा अगर कोई thought process हमें बताता है, तो वो हैं यह, यह भाई साथ, राइट, है नहीं तो ऐसे thought process के साथ, अभी क्या चाहेंगे, यह चाहेंगे कि भाई हम अंग्रेजों को थोड़ा किनारे लगा दे, यह रइट, Britishers को थोड़ा किनारे लगा दे, तो आजी समस्तें क्या से कर रहे हैं रोग, तो नाव, नाव, तो वी बिल सी Carnatic Wars, तो अंग्रेज क्या कहते हैं, अंग्रेज इस एरिया को Carnatic कहते हैं, तो रैट कि इस पार्ट इस Carnatic, अब यहाँ पर यहाँ पर इस समय राज्य है, आरकट का, यह है यहीं पे हैं, हैद्राबाद का राज है, ना परनाथाङबार्यार्यम्पान केड़ा है है इधर हैद्राबार्यम्पाद भी है, माइस्वर भी, परेस्ट्रि म कहते हैं, विए यहां की जो लडाईया होने वाली हैं इसी को कहते हैं कार्नाटिक वार कार्नाटिक वार कहते हैं इसको कार्नाटिक वार्स और यह वार नहीं वार्स हैं तीन वार हैं कि यहां पर कुछ युद्ध होने वाला है एंगलो और फ्रांस के बीच में अंग्रेज और फ्रांस के 1742 पहली जड़ाई 42 से 48 1748 यह पहला युद्ध है यह राट इस फर्स्ट वर बताते है क्यों हुआ अगला अगला 49 to 54 हो रहा है 1749 to 1754 राइट अगला जो है वह 56 to 1756 to 1763 हो रहा है रहे भूमी का बानते हैं कि हाँ क्या हो रहा है लगब लगब 20 साल की ओवराल लड़ाई है राइट और 20 साल यह जो 20 साल है हम बात कर रहे हैं कारनाटिक वार्स की इसको कारनाटिक वार्स भी कहते हैं उसे एरिया कि वजये से दस लस इसको इसको आगलो फ्रेंच वार्स भी करते एख आँ आजयों करकर वार्स में क्या हो रहा है वार्स में पहला वार्स ऑ तो होता क्या है कि भई इनकी लडाई जो है यह यहां पर नहीlaş données इंडिया में नहीं हो रही यह यह लडाइन हो रही है this is in वह इस इनव इंडिस इन इूरोप एंगलो फ्रेच वॉार्ट चल रहा है तो बिसिकली फ्रांस और ब्रृटेन आपस में लड़ने यूरोप में घर में अपने लड़ाई हो रहे है इंडिया में लड़ाई नहीं राइट उनका अपना कुछ ऑस्टीन वार आफ सक्सेशन का इश्यू हुआ है कुछ ऐसा लोकल कुछ जगडा हुआ है घर में बटवारा टाइप डिकत हुई है तो वह अपना आपस में घर में पर चल रहा है तो कहीं फॉरन में भी कोई मिले इंडिया पाकिस्तान तो यह कहेंगे अच्छा तुम ऐसा करते हो वैसा करते हो कुछ इस तरह की बात है यहां पर इंग्लिश नेवी में बैठे हो है बारनेट बारनेट फ्रेंट की शिप को सीज कर देंगे ऐसे छेड़ने क सब्सक्राइब को जवाब देते हैं फ्रांस को पता है कि वो कम जोर है राइट तो दुपलेक्स ने कहा कि ठीक है भाई हमारा पॉंडिचेरी और आपका मदरास अलग बगल बगली तो है तो इतना घमन क्यों इतना घमन चांद को भी नहीं है राइट तो यह कहेंगे कि हम आपके उपर डुपलेक्स कहेंगे कि हम ऐसी अटाक करेंगे वाई लैंड और नीचे से रियूनियन आइलेंड से मंगाएंगे किप्स और यह अटाक करेंगे सी रूर से अब अंग्रेज भी कोशिश करेंगे कि हम पॉंडिचरी सीज कर ले मठोर नहीं पाएगा अंग्रेज दिल्कुल बॉखला जाएंगे यह एक्सपेक्टी नहीं कि यहां ऐसा भी हो सकता है उमीधी नहीं थी उनको वह लाब और दिन्यास से जो है बोलेंगे भी लाब और द दिन्यास तो यहीं लेकर आया इस आरे जाज तो इसको पटाने की कोशिश भी करेंगे अंग्रेज है ना ब्रिटिश जो है ब्रिटिश यह ब्रिटिश का सेंटर सीज हो चुका है भाई आप यह रो रहे हैं बिल्कुल कि हमसे गलती हो गई गलती हो गई नहीं करना चीथा है तो डुपलेक्स टेक्निकली यहां पर भारी पड़ रहा है राइड है यहां पर खासा भारी पड़ रहा है पूरा मदरासी कर लिए उसमें रख और दिन यह पर ब्रिटिश पर देते चौड़एं रहे है तो झो चो झो चो भी आ हमारे धारनी ज़रूरी है और डेको ध् कर लो गले मिल लो तो 1748 में ट्रीटी ओफ एक्सर शैपल ट्रीटी ओफ एक्सर शैपल उदर घर में फ्रांस और बिटेन बात कर रहे हैं कि भाई ऐसा है हमारा मदरास वापस दे दो अंग्रेज कहर रहे हैं और बदले में तुम्हें नौर्थ अमेरिका में बढ़िया प्लॉ हुआ नहीं इसमें एक बीच में मुद्दा और हो गया बीच में क्या मुद्दा हुआ बीच में जो यहां के नवाब हैं नवाब साब अब यहां पर कारनाटिक के जो नवाब हैं नवाब अनवरुद्दीन नवाब अनवरुद्दीन नवाब अनवरुद्दीन को पहले प तो नौभ अनल रॉटिन को बोला था आपको देदेंगे तो नवाव星 ख्लाइक हां ठीक है गूड जोब देदेना मुझे लेकिन जब मज़ास सीच कर दिया तो नवावनुरुदीन को बोला कि नहीं देगे जाए कुछ हो जाए नहीं देंगे ऐसा करके बोल दिया तो नवावनवरुदिन बुरा मान के ते मजा कर रहे हैं तो अभी रूखो तुमारे उपर अटैक कर देते हैं और भेजा यहां पर महफूज खान को और इधर कैफ्टन पैराडाइस इधर से कैफ्टन पैराडाइस और उदर से मह महफूज खान और पैराडाइस ने महफूज को पूरी महफूजय के साथ पैराडाइस महुचा दिया रइट यह हार गये नवाव अन्वरुदिन हार गये ही लॉस्ट इस बैटल ओ अम्बूर राइट यह हार के बेजिती भी बहुत हुए राइट प्लस डुपलेक्स को पत अन्वाव अन्वरुदीन चुप चाप जाके घर पे बैट गये कोई कुछ नहीं वा बात दादा ओधर कभी गर जाता है फिर एसे उठता कि हाँ कुछ निवा बूरुदीन के साथ यहां पर राइट लेकिन बात तो चुपाए राच चुपे नवाव अन्वरुदीन हार ग जो है नवाव अन्वरुदीन सेंट हो में हार गया राइट अनाओ अब यह क्या है कि दिस आय ओपनर वर डुपलेक्स डुपलेक्स को लगे अच्छा काफी कमजूर है यारे लोग इतने स्ट्रॉंग तो है नहीं ठीक चलो मौका डूंट है मौका और ऐसे में डुपलेक्स जी एक तरफ निजाम आफ हैद्राबाद तो हैद्राबाद के निजाम की डेथ हो गई है अधराबाद पर पहले निजाम हो आपकड़ते थे असव जाई की कहानी सुनाओं का मैं तुम्हें बटा भी नहीं तो इनकी डेथ हो गई अब जो इनका बेटा है नासिर जंग का ऐसे कैसे रुखिये रुकिये रुकिये भाई इंडिया के समें राजा जो है वो है मुघल और मुघल कहते हैं कि उनके इस एरिया का नवाब हूँ मैं नवा मतब्द निजाम नवान हो मैं मैं गवर्णरू मैं तो आप नहिंए बन सकते मेरा हग है रएट तो मुझे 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 दफर को जो है सपोर्ट कर दिया है यहाँ पे तो आप टेखनीकली यह नवाब नहीं यह बनेगे नवाब ऐसा बनना चाहिए तो यह क्रैश हो गया तो अब इन दोनों में युद्धुन अते तो एक तरफ यह तना इनके पहले नवाब जो थे नवाब थे दोस्तली इनसे पहले दोस्तली थे दोस्तली का एक पोता था स्वरी दमाद था चंदा साहिब राइट ये इनको चंदा साहिब को आक्चुली दोस्तली की डेथ के बाद चंदा साहिब को एक्चुली उठा ले गए मराठास तो ईद हाए थेते हैं अभी इनको रिलीज कर दिया गया तो चंदा साहिब वॉस रिलीज्ट तो चंदा साहिव आएंगे तो कहेंगे मुझे नवाब बनना चाहिए तो एक इधर तरनातनी हो गई है यह कह रहेंगे मुझे नवाब बनना चाहिए अन्वर उद्दीन का क्लेम नहीं है मुझे बनना चाहिए नवाप तो अभी दो तरफ तनातनी हो गई डूपलेक्स कहा रहा है इसी मौके का तो इंतिजार था बहुत बढ़िया यहीच है रइट तो डूपलेक्स कहें का बहुत बढ़िया ऐसे मौके पे फ्रा में राइड ब्रिटिश ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली अपोलिट साइड हो गए तो इनको सपोर्ट करना पड़ेगा अन्वरुद्दी पुरानी दोस्ती और नासर जग अब होगा युद्ध है राइड होगी लडाई होगी बैटल ओवेल लॉर 1749 बैटल ओवेल लॉर अब सब्सक्राइबाद के सर्दार वही बन गया सर्दार ने सूबेदार तो सूबेदार बन गयो राइड नाव बैटल वेल और बैटल वेल और में यह जीत गया है प्लस डुपलेक्स को बोला कि तुम कृष्णा नदी के नीचे जितना भी गवर्ना जितना भी टेरिटरी है उसके गवर्नार आप है यही तो सुनना चाहता था मैं राइड इसी ले तो इतनी महनत कर रही थी यार क्यों ही मैं सब कर रहा हूं है राइट है ना तो यस तो डुपलेक्स का एक बहुत बढ़िया बहुत अच्छा लागा मुझे एक तम दिल जीत दिया तुम्हें बहुत तो बसी अपनी लेकर एक आर्मी हैदरबाद में खड़े हो जाएंगे इस और पहली बार सबसेडेरी अलायंस हुआ है अब यह बात में यहां पर कह दे रहा हूं एक्स्प्लेंट नहीं कर रहा यह आगे कनेक्ट करेंगे अभी यह इसमें नहीं लिखा हुआ हुए बट या देंगे कि हाँ कर लेते हैं तो नाव नाव तो ही विल यह आल्मोस है वार राइड अधा लग रहे है कि जीत हो ही गई अब क्या ही रखा है बट ऐसे में ऐसे में एक एंट्री होती है दूसरे हीरो की अंग्रेजों का हीरो रोबर्ट क्लाइव रोबर्ट क्लाइव आक्चुली फैक्टर है राइट और यह कन्विंस कर लेते हैं कहते हैं कि भाई ऐसा है हम लोग जो आरकट की राजधानी है आरकट आरकट की राजधानी है आरकट आरकट की राजधानी पर अटाक करते हैं रॉइट सीज कर देते हैं बेलों रॉइट और और जो मुहमध अली जो चंदा साहब कर जो बेटा है मुहमम्मद अलीствие कर, इनका एक बेटा है मुहम्मद अली लएट मुहमम्मद अली राट शुंध अली फसा हुआ है ट्रिचने-पल्ली में, रॉइट वहाँ और यह आर्कट के जो नवाब और है रइट जो है एंवरुदीन का बेटा है मुहमध अली तो आप चंदा साहब मुहमध अली को मारने की कोशिश करने रएट तो मौमध अली जाके छुप गया है तुरेचुना पोली में तो यहां बैठा है मुहमध अली यहां पर चंदा साहब इसके पीछे पढ़े इहां इसको छोड़ो नहीं कल को यह भी कहेगा कि मुझे नवाब बनना फोड़ना नहीं है इसको तो चंदा साहब और इनके सपोर्ट में लोग लगे हुए अब ऐसे मौके पे ऐसे मौके पे रॉबर्ट क्राइब ने सीच कर दि और यह कुछ पचास दिन कुछ नहीं कर पाए लो राइग तो रॉबर्ट क्लाइब की तारीफ है कि भाई हां जी उमीड भी नहीं थी भाई हो है न वो तो क्लर्क सा फैक्टर था वो कोई ऐसा मिलेटरी जनरल भी नहीं है बट वो भरी पढ़ यहां और देन देन मराथास जनरल केम एंड हेल्प्ड त्रिचना पोली एंड रॉबर्ट क्लाइब प्लस प्लस महम्मद अली अल्सों किल चंदा साहिब तो टेक्निकली ब्रिटिश वान दा गेम जो पहले वो हार चुके थे लगबार तो यह सेकेंड बैटल में फाइनली रॉबर्ट क्लाइब भारी पढ़ गया किस पे डुप्लेक्स भारी पढ़ गया राइट और यह काफी बेजिती हुई डुप्लेक्स की काफी बेजिती हुई फ्रेंच कंपनी की और यह इस बेजिती को बरदाश्त ना करते हुए फ्रांस ने डुप्लेक्स को वापस बुला लिया अब यह बहुत बड और है फ्रांस के एंड में ब्लंडर है कि फ्रांस अगर कुछ कर सकता था तो सिर्फ और सिफ डुपलेक्स ही लीडर्शिप सिफ डुपलेक्स के दम पे करता था अब डुपलेक्स ही चला गया है तो सत्रा सो चौवण में 1754 में गोदेहु को भेजा है तो नामी देख रो किसी के हाथ नहीं लग रहा है बट अंग्रेजों का बड़ा फायदा हुआ कि डुकलेक्स यहां से चला गया है दूसरी तरफ अंग्रेजों का यह भी फायदा हुआ कि अब जो नए नवाब हैं मुहम्मद अली यह अंग्रेजों के दोस्त हैं और उधर भी सालबत जंग आ चाहे वो हैदराबाद हो और चाहे वो कारनाटिक हो दोनों ही अंग्रेजों के साथ हैं क्या फ्रांस को बड़ी हार का सामना करना पड़े यहां पे फ्रांस को तगड़ी हार का सामना करना पड़ा यह जो इंटरनल जगडों में घर के जगडों में कूदा था डुपलेक्स यहीं उसके लिए बैकफायर कर गया थोड़ी देर के लिए खुशी हुई थी कि हां कुछ-कुछ हो गया बाट यह है बात में पता चला कि कुछ नहीं हुआ है यहीं राइट अन नाव रिकेंगा इसको नापको होंवर के नौट बैटल नौट बैटल इस हापनें इन 1758-63 अगेर घर में लडाई हो रहे हुआ वहां पर यूरोप में जो है अब यह सब पढ़ोगे तुम जो है जब वर्ल्ड हिस्टी पढ़ोगे पट अगें वर्ल्ड हिस्टी इस नौट इंपॉर्टन तो इसी दिटेर में जाना नहीं है है ना बट सिस्टिल बट सिल तो 7-year वार तो 7-year वार चल रहा है अगें ब्रिटेन और फ्रांस वहां पर पर रहे हैं उसका इंपाक्ट फिरम यहां पर देखेंगे हैं ना तो ना विल्रीयलाइज कि हैर 1758 1758 लास्ट बैटल लास्ट बैटल 1758 फ्रांस एक गलती गर बैठें राइट है ना की हां बहुत बेज़ती हो रखिये कुछ बंजा लेंगे कुछ परेंगे है तो रखिये जहां व मैं है उसनमें काउंट डियाली रखिये यह जो है अंग्रेजी जो फोर्ट है सेड देविल्ट उसपे अटाक कर देंगे और विजिया नगरम पर अटाक कर देंगे ऑगे लड़ाई वहां कियो यहां सब दस्ती इसको केरी फॉरवरड कर दिया तो व इंग्लिश इंग्लिश विल अटैक तो इंग्लिश विल स्टार्ट अटैकिंग और यह यह फेमस बैटल है बैटल ओफ वेंडी वॉश 1760 यहां पे जनरल आयर कूट हरा देंगे अंग्रेजों को तो यहां पे जो फ्रेंच आर्मी है यह कम्प्लीटली हार जाएंगी पूरी तरह से हाळ जाएगी और यह पूरा घेम यहां पे खतम होझा लंडर जह इनको यहां साओ लीकिया न यहांस से लेके जा। करके पॉंडिचरी को भी सरेंडर करना पड़े गया तो नाओ इट्स लाइग की जह है अपरूठी कर दिया अंग्रेजों ने आखरी वार में एकदम कहानी खतम कर दिया जड़ से खतम कर दिया वहीं बथा चोटा बोटा बिजनस करते रहेंगे राइट हैं फ्रांस यहां पर से रहेगा ब्रकाइस के आगे कोई रैलेवनस है ना इसके आगे कोई फ्रांस की रैलेवनस नहीं तो समझो इस बात को now from here onwards तो हमने समझा कि भाई 1605 से जो कहानी शुरू हुई है 1605 से जो ग्रौथ है अंग भिसनेस त्रेडर रैट रेकिन 1605 से 1640 तक की जो कहानी है वो रोर ट्रेडर है बट 1640 새 1660 तक आते हाते 1760 सब्सक्राइब तरह सो चालेज से 176 विच इंगलो फ्रेंच राइवल्री यहां तक आते आते हम देख रहे हैं कि अब गेम चेंज हो रहा है काफी पहले ट्रेट की बात थी बट यहां तक आते आते पॉलिटीकल बात हो रही है इन फैक बैक्ग्राउंड में एक और बड़ी चीज हो चुकी है बैक्ग्राउंड में they have already won battle of plassi ये बात करेंगे next class में battle of plassi 1757 तो ये बंगाल already हरा चुके है तो बंगाल का जो resources था वो भी already अंग्रेजों के पास था तो France पता नहीं क्या सोच रहा था उसे कैसे लगा कि हाँ वो हरा सकता था यहाँ पे अंग्रेजों को it was next to impossible अंग्रेजों को यहाँ पे हराना और यहाँ से जो अंग्रेजों का जो Rise of East India Company होगा वो हमें हमारी अगली कहानी है कि Rise of East India Company किस तरीके से हो रही है यह next story है राइट अच्छा अगेन अगेन क्या क्या यहाँ पे France बाहर हो चुका है विल्रेलाइज अगेन कि जो भी आया था France क्या France गेम से बाहर हो चुका है क्या क्या जो है हमने बात करी थी कि 1612 में Portuguese को हरा दिया था और धीरे धीरे Portuguese क्या गेम से बाहर हो चुका है यह प्लस प्लस डच की बात करें तो 1667 की 1667 में ही clarity आ गई थी तो टेकनिकली डच भी बाहर हो चुका है डच अपना इंडोनेशिया में देखेगा प्लस यहाँ पर भी 1759 में भी डच को एक बार हराया है बैटल अब बेदार है यह भी पीछे लिखादा आप में तो जो जितने भी लोग आये थे अब सब बाहर हो चुके है कोई गेम में नहीं राइड है ना जो है कोई नहीं है टककर में क्या पड़े हो चकर में सब सुना है तो हाँ वैसा ही है कि तो यहां पर हमने तीन बैटल की बात करी आंगलो फ्रेंच रावल्री की बात करी राइट है ना प्लीस पढ़िये गाई से क्यों अंग्रेज जीते इस इस सम्थिंग जो है यहीं 1616 में आये हैं तो 1605, 169, 111 के असपस अंग्रेज और 1616 में डेल्स के अंट्री बट यह हमारे लिए रेवन सिस्टे नहीं है क्योंकि यह सिर्फ और सिफ क्रिशानिटी स्प्रेड कर रहें सिर्फ और सिफ क्रिशानिटी तो इनका मेजर फोकस यहीं है जो भी है तो थोड़ी बहुत फैक्टरी लगाएंगे अंग्रेजों को बेच देंगे एक ही याद सेंटर है जो हमारे इंपॉर्टेंट है विच इस ट्रैंक के बार एक तंज पोल्डेट सिट और कोई कहानी नहीं राइट सथना अव्ड़ी तो इस टोड़ा मैनत मांगता है पढ़ाई गरिया आप बहुत करिए बागे नेक्स सेशन बबाए टेक केर और यह आई साइन बबाए